Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त सुमेर सिंह कछावा, पुस्तकालय अध्यक्ष, Rajasthan set exam Rajasthan library science का Set Exam की तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों को मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। और जैसा कि आप सबको पता है कि परसों 26 तारीख है और आपका जो है संडे के दिन सुबह प्रातःकालीन अर्थात प्रथम शिफ्ट के अंदर आपका Rajasthan Library Science जो है विषय का Set Exam होगा। ये Set Exam जो बच्चे विद्यार्थी जो पास करेंगे, इस पर Set Exam के अंदर पास होंगे, उसके बाद जो है उसके बाद जो है आगे वो आने वाली कॉलेज लाइब्रेरियन भर्ती के अंदर कॉलेज लाइब्रेरियन भर्ती के अंदर जो है वो एलिजिबल होंगे दोस्तों। तो आने वाली कॉलेज लाइब्रेरियन के अंदर वही विद्यार्थी जो है जो है एलिजिबल हो पाएंगे जिनका या तो Set Exam क्लियर हो और या फिर उसका नेट एग्जाम क्लियर हो। ठीक है दोस्तों, केवीएस लाइब्रेरियन की सेकंड आंसर की कब आएगी, केवीएस से संबंधित जो भी आप सवाल कर रहे हो, मैं आप उन लोगों से इतना ही कहना चाहता हूं कि 31 मार्च से पहले पहले 31 मार्च से पहले पहले केवीएस का रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा और डायरेक्ट वही फाइनल आंसर की आएगी और जो भी कट ऑफ वगैरह है वो सब 31 मार्च से पहले केवीएस का आ जाएगा। एक और फाइनल आंसर की आने दो, फाइनल रिजल्ट आने दो, उसके बाद हम आगे इंटरव्यू की तैयारी के बारे में हम बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो बिल्कुल सिलेक्शन प्रोसेस बताइए सर। बिल्कुल इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा कि आने वाले कॉलेज लाइब्रेरियन के अंदर जो भी विद्यार्थी या तो नेट क्लियर होना चाहिए या राजस्थान का सेट क्लियर होना चाहिए, दोनों में से एक भी क्लियर होगा वो आने वाली वैकेंसी के अंदर एलिजिबल हो जाएगा। ठीक है ना, उसके बाद उसके बाद जो भी प्रोसेस होगा, पहले राजस्थान जीके का पेपर होगा, फिर दो सब्जेक्ट का पेपर होगा। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल महाराष्ट्र सेट का भी मार्गदर्शन करें प्लीज। बिल्कुल कोकानी जी, बिल्कुल इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे महाराष्ट्र सेट के बारे में। अब रही बात है सर सेट का सिलेबस क्या होता है, जो नेट यूजीसी नेट का जो सिलेबस होता है वो ही सेट का होता है। ने, नेट जो होते हैं वो नेशनल लेवल के होते हैं, सेट जो अपने स्टेट लेवल का होता है। सेट क्लियर की प्रोसेस बताइए, बिल्कुल अभी इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, Set Exam के अंदर बारे में भी चर्चा करेंगे। आइए आज हम ये मैराथन क्लास लेकर आए हैं। इस मैराथन क्लास के अंदर करीबन 400 से 500 क्वेश्चंस को हम एनालिसिस करेंगे, ताकि क्या है कि परसों जो एग्जाम है उसके बारे में आपको अच्छा सा जो है चीजें क्लियर हो जाए।
जो विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं उन उनसे मैं कहना यही चाहता हूं कि अभी जो आज के Set Exam की जो पीडीएफ है, पूरी कंप्लीट पीडीएफ जो है आपको आज टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है OSI for library science, जिसका लिंक है हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अंदर आज की जो पीडीएफ है, आज की जो पीडीएफ है, पूरे क्लास की जो पीडीएफ है, आज की जो मैराथन जो क्लास है उसके पीडीएफ है, उनको जो है ये है। कविता कुमार जी कह रहे हैं सर केवीएस वालों ने जो कोर्स ले रखा है क्या उनको लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड का कोर्स लेना चाहिए? नहीं, बिल्कुल उनको नहीं है। जिन्होंने केवीएस का कोर्स ले रखा है, अगर वो राजस्थान की तैयारी करना चाहते हैं या बिहार की तैयारी करना चाहते हैं, उनको अलग से लेने की जरूरत नहीं है। हमने उसके अंदर ही फोल्डर बना के बिल्कुल न्यू अपडेटेड कोर्स शुरू कर दिया है। इस बार हमने वापस पूरा जो कोर्स है न्यू अपडेटेड है, पुराना सिलेबस भी पड़ा रहेगा, लेकिन पूरा नया अपडेटेड कोर्स हमने शुरू कर दिया है। और जल्द हमारा टारगेट है राजस्थान के लिए विद्यार्थी जो भी सेकंड ग्रेड थर्ड ग्रेड, और सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है संस्कृत विभाग के अंदर भी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी मई जून के अंदर, सॉरी अप्रैल मई के अंदर, अप्रैल मई के अंदर संस्कृत विभाग के अंदर भी वैकेंसी आएगी। एक एक गुरुआ जी कह रहे sir UGC NET cut off क्या रह सकती है? गुरुआ साहब मैंने अभी पेपर देखा नहीं है, आज मैं थोड़ा पिछले चार दिन से क्लासेस भी नहीं आ पाई यूट्यूब सॉरी ऐप के अंदर, चार दिन थोड़ा बिजी था शादी के अंदर, आज ही फ्री हुआ हूँ, तो अब कल पेपर थोड़ा एनालिसिस करके मैं आपको जरूर इसके बारे में बताऊंगा, ठीक है। पीडीएफ आज की इसके अंदर मिल जाएगी। <clears throat> आइए आज हम मैराथन क्लास शुरू करते हैं। आज बहुत सारे 400-500 क्वेश्चंस का जो है ये शुरू रहेगा। सर प्लीज प्रोसेस बता दो, सेट में पास कैसे होंगे? भाई सेट में पास कैसे होंगे? सेट के अंदर एक ही पेपर होगा, 50 क्वेश्चन जनरल का होगा, 100 क्वेश्चन आपके LIBRARY SCIENCE का होगा, 150 क्वेश्चन होंगे, नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, और जितना ज्यादा नंबर ला सकते हैं वो ला सकते हैं आप, ठीक है ना भाई, आराम से ला सकते हैं आप, लेकिन उसकी कट ऑफ बनेगी उसके बाद ही आपका फाइनल होगा। तो पहला सवाल ये था भाई दोस्तों, जल्दी से बताइए आप। पहला सवाल है कि who, who made efforts first time for the development of libraries in India? Bharat में पुस्तकालयों के विकास के लिए सर्वप्रथम प्रयास किसने किए थे भाई? सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, ठीक है ना भाई, सवाल ये कह रहा है, अ, सालू विष्णु कह रहे सर लाइब्रेरियन की फीस कितनी है सर, और इसकी जानकारी के लिए आप इस नंबर पे कभी भी कॉल कर सकते हैं, eight nine four nine Double nine two three six one, ये नंबर सेव कर लीजिए। पहला सवाल है भाई, भारत में पुस्तकालयों के विकास के लिए सर्वप्रथम प्रयास किसने किया था? सबसे पहले भारत में, बिल्कुल नितेंद्र जी चौधरी, बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद नितेंद्र जी, हमारे एक मित्र हैं नितेंद्र जी चौधरी, तो उन्होंने बिल्कुल जल्दी से प्रयास करे हैं, वो भी संस्कृत विभाग की पर जो है वैकेंसी को जल्द से निकलवाने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद नितेंद्र जी और उनके भाई हितेंद्र जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद, वो भी प्रयास कर रहे हैं इस भर्ती में। आज जो संस्कृत डिपार्टमेंट के अंदर भी एक बहुत अच्छी वैकेंसी आपको जल्द देखने को मिलेगी। जिन्होंने डिप्लोमा किया हुआ है वो ऐसा लगता है कि वो इस वैकेंसी में एलिजिबल जरूर करेंगे, ठीक है ना भाई। आगे तो सबसे पहले जो प्रयास किसने किया था, मतलब इंडिया के अंदर सबसे पहले जो प्रयास है वो किसके द्वारा किया गया था? शिवाजी राय गायकवाड़ तृतीय द्वारा। ये कहाँ के राजा थे, ये ध्यान रखना है, बड़ौदा राज्य के, ध्यान रखना बड़ौदा राज्य के जो है राजा थे ये, ठीक है ना। शिवाजी राय गायकवाड़ ने सबसे पहले इन्होंने ही सोचा था कि, ध्यान दीजिए, इन्होंने ही सोचा था कि भाई स्कूल जो है इंडिया के अंदर लाइब्रेरी को कैसे डेवलप किया जाए। सवाल ध्यान रखना, लोग इसमें भी कंफ्यूज होंगे, लेकिन सवाल ये कह रहा है भारत में पुस्तकालय के विकास के लिए सर्वप्रथम प्रयास, तो सबसे पहले प्रयास शिवाजी राव गायकवाड़ तृतीय ने किया था। ये बड़ौदा राज्य के राजा, बड़ौदा राज्य के क्या थे भाई, राजा थे, ध्यान रखना। और दूसरी बात ये चीज ध्यान रखना है कि शिवाजी, शिवाजी गायकवाड़ तृतीय जो थे, शिवाजी गायकवाड़, ठीक है, तृतीय जो बड़ौदा के क्या थे भाई, राजा थे, उन्होंने ध्यान रखना एक आंदोलन चलाया था, लाइब्रेरी मूवमेंट। ये कब चलाया था ध्यान रखना, भारत में पहला जो सबसे पहले लाइब्रेरी मूवमेंट जिसको हिंदी में कहते हैं पुस्तकालय आंदोलन, कब आया, कब शुरू किया था भारत में लाइब्रेरी मूवमेंट, कब कब चालू किया गया था, कब शुरू हुआ था? सबसे पहले जो है बिल्कुल वेद प्रकाश जी कह रहे डब्ल्यू ए बॉर्डन को बुलाया। सवाल ये बनेगा भारत में लाइब्रेरी मूवमेंट पुस्तकालय आंदोलन कब, कब आया था? बिल्कुल 1910 के अंदर, ध्यान रखना। सवाल पूछा जाए ना लाइब्रेरी मूवमेंट कब है, कब शुरू हुआ था पुस्तकालय आंदोलन, ये शुरू हुआ था 1910 में हुआ था। और शिवाजी ने ध्यान रखना है एक व्यक्ति को मिलाया था डब्ल्यू ए बॉर्डन, ठीक है ना भाई, डब्ल्यू ए बॉर्डन को बुलाया था, कहां से बुलाया था? यूएसए से। किस कहां से बुलाया था भाई? यूएसए, अमेरिका से ध्यान रखना बुलाया था। और डब्ल्यू ओ बॉर्डन जो है किसके शिष्य थे? ये मेलविन डीवी के शिष्य थे, ध्यान रखना। किसके शिष्य थे ये?
ये मेलविन डीवी के शिष्य थे। तो शिवाजी गायकवाड़ तृतीय ने जो है डब्ल्यू ए बॉर्डन को बुलाया था। डब्ल्यू ए बॉर्डन जो है इंडिया के अंदर ध्यान रखना 1911 में आए थे। कब आए थे? 1911 में आए थे। और डब्ल्यू ओ बॉर्डन यूएस से संबंधित रखते हैं, ठीक है ना। अभिषेक जी कह रहे हैं कि sir UGC NET cut off, बिल्कुल इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे, ठीक है ना। बहुत आ, बिल्कुल हेमलता जी आपको बधाई हो, आपका राजस्थान थर्ड ग्रेड में सिलेक्शन हो गया, ठीक है दोस्तों। ये मेलविन डीवी के शिष्य थे डब्ल्यू ओ बॉर्डन, जो 1911 के अंदर बड़ौदा राज्य में आए थे। अगला जो क्वेश्चन है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ग्रंथालय ज्योति, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Granthalaya Jyoti is a collection of essays and speeches on library movement of from nineteen, 1910 to 1960। Granthalaya Jyoti जो एक किताब है जिसके अंदर 1910 से लगाकर उन्नीस सौ छियासठ के पुस्तकालय आंदोलन पर वहां पर निबंध भी है और भाषणों का संग्रह है भाई। वेरी इंपॉर्टेंट किताब है। ये सवाल कई बार परीक्षा के अंदर पूछा गया है कि एक किताब का नाम है जिसका नाम है ग्रंथालय ज्योति। एक ग्रंथालय ज्योति जो किताब है इसके अंदर क्या है सबसे बड़ी बात कि 1910 से लगाकर उन्नीस सौ छियासठ के बीच में जितने भी इंडिया के अंदर पुस्तकालय आंदोलन चला था उस पुस्तकालय आंदोलन के बारे में बहुत सारे एसेस, बहुत सारे स्पीच का जो है कलेक्शन दे रखा है। तो जल्दी से आंसर बताएं आप सभी। बिल्कुल बिल्कुल मोहिनी, सोनी, लक्ष्मण शर्मा सबने कहा है कि भाई इयांकी वेंकटा रामायण, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। इयांकी वेंकट, वेंकटा रामायण जो है ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने ध्यान रखना है फर्स्ट, फर्स्ट लाइब्रेरी एसोसिएशन की स्थापना की थी। तो पहला पुस्तकालय संघ कौन सा था भाई, जल्दी से बताइए आप। पहला पुस्तकालय संघ जिसे हम कहते हैं एपीएल, आंध्र प्रदेश लाइब्रेरी एसोसिएशन, पहला पुस्तकालय संघ की स्थापना की थी जिसको हम कहते हैं एपीएलए। एपीएल का मतलब क्या हो गया, ए का मतलब हो गया Andhra, Andhra Pradesh, Andhra Pradesh library association, Andhra Pradesh library association. बिल्कुल आंध्र प्रदेश लाइब्रेरी एसोसिएशन की स्थापना सबसे पहले किसने की थी? इयांकी वेंकटा रमन ने की थी। और कब की थी? 1914 के अंदर। कब की थी? 1914 के अंदर। बिल्कुल वेद प्रकाश जी आपका सही आंसर है, बिल्कुल वेद प्रकाश जी। आंध्र प्रदेश लाइब्रेरी एसोसिएशन जिसकी स्थापना 1914 में की गई थी। क्या आप मुझे बता सकते हैं इनको जो है पद्मश्री अवार्ड कब दिया गया था?
इनको पद्मश्री अवार्ड कब क्या दिया गया था, कुछ याद है आपको थोड़ा सा? इनको जैसे पद्मश्री अवार्ड इयांकी वेंकटरमैया को पद्मश्री अवार्ड कब दिया गया था? ठीक है, जल्दी से बताइए आप, इनको पद्मश्री अवार्ड कब दिया गया था? इयांकी वेंकटरमैया को जो है पद्मश्री अवार्ड कब दिया गया था? ये सवाल कई बार पूछा जाता है। बिल्कुल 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 उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। जैसे एस आर रंगनाथन को पद्मश्री अवार्ड कब मिला था? उन्नीस सौ सत्तावन में, ठीक है ना भाई। एस आर रंगनाथन को पद्मश्री अवार्ड कब दिया गया था? एक थोड़ा सा देख लेते हैं, ये चार अवार्ड है। एक तो ध्यान रखना है रंगनाथन को, ठीक है ना भाई, रंगनाथन को पद्मश्री अवार्ड मिला था उन्नीस सौ सत्तावन में, और इनको मिल गया था वेंक-, वेंकटा रामायण को, ठीक है ना भाई, इनको मिला था उन्नीस सौ बहत्तर में। एक बी एस केशवन साहब को कब मिला था, जल्दी से बताइए आप, बी एस केशवन साहब को कब मिला था? बिल्कुल ए के गुरुआ जी, बहुत अच्छा आंसर है आपका। बी एस केशवन साहब को कब मिला था? बी एस केशवन साहब, बिल्कुल आचार्य शर्मा जी बिल्कुल सही है, बिल्कुल बिल्कुल। तो वेंकटा रामायण जी को तो मिला उन्नीस सौ बहत्तर में, इयांकी वेंकट को जो है बहत्तर में मिला था, ये हो गया। बी एस केशवन साहब को कब मिला था? बिल्कुल उन्नीस सौ साठ में, ठीक है भाई, उन्नीस सौ साठ में। और पी एन कोला को पद्मश्री अवार्ड कब मिला था? पी एन कोला को मिला था दो हजार चार में। पी एन कोला को कब मिला था? दो हजार चार में। तो ध्यान रखना, इन चार लोगों को LIBRARY SCIENCE के अंदर पद्मश्री अवार्ड मिला था। पी एन कोला को दो हजार चार में मिला था। बिल्कुल बहुत अच्छा आंसर है। तो ये सवाल कई बार आपको ध्यान रखना, परीक्षा में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि which among the following is not a depository library, निम्नलिखित में से कौन सा डिपॉजिटरी लाइब्रेरी नहीं है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सवाल कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा डिपॉजिटरी लाइब्रेरी नहीं है, ठीक है ना भाई। इंडिया के अंदर चार डिपॉजिटरी लाइब्रेरी है, कौन सी कितने है भाई? चार डिपॉजिटरी लाइब्रेरी है, जिसमें से कौन सी नहीं है, ऐसा सवाल पूछा था, ठीक है ना भाई। ए, कौन सी नहीं है, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल पीएन कोला, बिल्कुल मित-, आ, मिथिलेश जी पांच लोगों को मिला था, बिल्कुल पांच लोगों को मिला, बिल्कुल हाँ, आ, एस नसरुद्दीन साहब को भी मिला था, बस सॉरी बसरुद्दीन साहब को, बिल्कुल एक एक गुरुजी ने कहा है भाई बॉम्बे यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी, ये आपको ध्यान रखना नहीं आती है। पहला जो है आपके नेशनल लाइब्रेरी ऑफ कोलकाता, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1948 में हुई थी। उसके बाद एस एशियाटिक सोसाइटी लाइब्रेरी, इसकी स्थापना हुई थी 1804 में। फिर कैनबरा की जो हुई थी 1890 में। ठीक है भाई, तो ये जो है तो इसमें ध्यान रखना ये ये वाली नहीं है ध्यान रखना। चार डिपॉजिटरी लाइब्रेरी होती है, पहली होगी, दूसरी होगी, तीसरी, तो चौथी कौन सी है भाई जल्दी से बताएं आप, चौथी कौन सी है? बिल्कुल ठीक है ना, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है ना। एक एक गुरुजी कह रहे हैं 1804, बिल्कुल एशियाटिक जो है 1804 है, और can Connemara public library 1890 national है। चौथी कौन सी है भाई? फोर्थ, ठीक है ना भाई। मोहित कुमार जी के सर आप बेस्ट हो सर, बहुत बहुत धन्यवाद, प्रयास कर रहे हैं कुछ ना कुछ नया सिखाने के लिए, ठीक है ना, ये चीज ध्यान रखना। जल्दी से बताएं आप, चौथी कौन सी जो है डिपॉजिट लाइब्रेरी बच गई है? बिल्कुल Delhi public library, Delhi public library, Delhi public library जो है ये ध्यान रखना चौथी डिपॉजिटरी लाइब्रेरी है, ध्यान रखना उन्नीस सौ इक्यावन में आई थी। तो ध्यान रखना यूजीसी नेट सेट के अंदर आपके राजस्थान का Set Exam में परसों, इसलिए आप सभी को मेरी तरफ से wish you all the best. लेकिन परीक्षा के अंदर इस तरीके से मैच करना सवाल हमेशा आता है, आपस में क्या होता है भाई, मैच करना आता है, तो मैच करते समय आपको ऐसे सवालों को अच्छी तरीके से याद होना चाहिए। तो बार-बार जब चीजें याद होगी तो आसानी रहेगी आगे। आप सभी इस क्लास को देख रहे हैं, सबसे पहले हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, जल्दी से आप लाइक कीजिए, ठीक है दोस्तों, लाइक कीजिए आप सभी। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों कि which commission recommended 10% of the total college budget of development of the libraries. किस आयोग ने पुस्तकालयों के विकास के लिए कुल कॉलेज का 10% देने की सिफारिश की थी? ऐसा कौन सा आयोग सर बताइए? केवीएस में मेरे जनरल में 114 है, क्या मेरा हो सकता है क्या? पिंकी जी मैं कह रहा हूं आप थोड़ा सा धैर्य रखिए। ये केवीएस से संबंधित सर एक एक गुरुआ जी कैनबरा की स्थापना 1890 में हुई थी, लेकिन पब्लिक के लिए अठारह सौ चौरानवे में खोला गया था, ठीक है ना। वो कैनबरा की स्थापना जो है वो 1890 हुई थी, but it was open for the public, public के लिए ओपन किया गया था अठारह सौ छियानवे में ना, 1896 में, ठीक है ना भाई, ये चीज ध्यान रखना।
स्कॉलरशिप इन्फो कह रहे से नेट का क्या कट ऑफ रहेगा? मैं नेट का पेपर कल एनालिसिस करूंगा, कल मैं बता दूंगा आपको नेट का कट ऑफ क्या रहेगा। अभी मैंने देखा नहीं वापस पेपर, थोड़ा सा आज इसमें बिजी था। जल्दी से बताइए भाई, किस आयोग ने पुस्तकालयों के विकास के लिए कुछ कॉलेज का टेन परसेंट देने की सिफारिश की थी? किसने टेन परसेंट देने की सिफारिश की थी? बिल्कुल कोठारी कमीशन, ध्यान रखना। तो कोठारी जो आयोग है इन्होंने ये कहा था कि कॉलेज के अंदर जितना भी, ठीक है ना भाई, बिल्कुल sir, Telangana librarian online application start from Telangana, I have already started the Telangana special batch for Telangana Gurukul school, ठीक है ना। हमने तेलंगाना वाला बैच शुरू कर दिया है, बिल्कुल न्यू अपडेटेड शुरू कर दिया हमने, और नेक्स्ट वीक से टेस्ट सीरीज भी तेलंगाना में वापस शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। तेलंगाना हमने शुरू कर दिया बिल्कुल। तो कोठारी जो आयोग है, ये कोठारी आयोग कब आया था भाई, जल्दी से बताइए आप, ये कोठारी आयोग कब आया था? सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, ये कोठारी आयोग जो है ये कब आया था, ठीक है ना भाई, जल्दी से बताइए भाई, कोठारी आयोग कब आया था, जल्दी से बताएं, कोठारी आयोग कब आया था, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भाई, ठीक है ना, जल्दी से बताएं। बिल्कुल ऋतु चौधरी जी कह रहे हैं कि उन्नीस सौ चौसठ में आया था कोठारी आयोग। और रंगनाथन समिति कब आई थी? रंगनाथन समिति आई थी उन्नीस सौ सत्तावन में आई थी। राधा कृष्ण कमीशन कब आया था? राधा कृष्ण कमीशन आया था उन्नीस सौ अड़तालीस में। अब इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन, भारतीय विश्वविद्यालय आयोग, ये कब आया था, जल्दी से बताएं आप। भारतीय विश्वविद्यालय आयोग ये कब आया था, जल्दी से आंसर दीजिए। एक के गुरुवा जी जल्दी से आंसर दीजिए आप। बिल्कुल देखिए, आपको वहां राजस्थान सेट में मैच करने वाले सवाल बहुत ज्यादा पूछे जाएंगे, इसलिए मैंने उसी हिसाब से आपको क्वेश्चंस करा रहा हूं एक साथ, ताकि आपको पता चले। रंगनाथन कमेटी उन्नीस सौ सत्तावन कोठारी होगी, राधा कृष्ण समिति कब होगी भाई? उन्नीस सौ अड़तालीस होगी। बिल्कुल एक एक गुरुवा जी ने सही बताया है कि ये उन्नीस सौ दो में आया था। क्या आया था भाई? उन्नीस सौ दो में, ठीक है ना भाई। विश्व भारतीय विश्वविद्यालय आयोग, इंडियन यूनिवर्सिटी कमीशन जो है ये उन्नीस सौ दो में आया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो है नेट हो चाहे सेट हो, तो आपको ध्यान रखना मिलान करने वाले सवाल आते हैं, इसलिए इस सवालों को अच्छी तरीके से आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आए। इस तरीके से सवाल बनेगा, ध्यान रखना। बिल्कुल रेले आयोग भी कहते हैं, बहुत अच्छा। इसे क्या कहा जाता है भाई? इसको भारतीय विश्वविद्यालय आयोग को रेले आयोग भी कहा जाता है। बहुत अच्छा आंसर।
अगला है भाई the quotation where is the wisdom we lost in knowledge is is said by, is said by, ठीक है ना भाई, कि ये जो कोटेशन है where is the wisdom we lost in knowledge, ठीक है ना, ये उदाहरण है। उदाहरण का मतलब होता है, ये कोटेशन है कि ज्ञान कहाँ पर है, हम ज्ञान में खो गए हैं। ये ये कोटेशन किसके द्वारा दिया गया है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वेयर is the wisdom, कि विजडम कहाँ पर है, we lost in knowledge, हम तो ज्ञान में खो गए हैं। ये कोटेशन किसके द्वारा जो है बताया गया था? बिल्कुल जल्दी से बताइए आप, बिल्कुल सही, जल्दी से आंसर बताइए। बिल्कुल बिल्कुल, अरे इसमें मुझे पता था इन, आप लोग इसमें और इसमें कंफ्यूज होंगे आप, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। तो इसका सही आंसर होगा आपके टी सी इलियट। क्या होगा भाई? टी सी इलियट जो है इसका सही आंसर होगा। एक सवाल कई बार पूछा जाता है कि दो व्यक्ति हैं, जे सी एम हैंसन, ध्यान रखना जल्दी से बताना, दो व्यक्ति हैं J C M Hansen and Charles Martel, Charles Martel, ठीक है ना भाई। ये दोनों व्यक्ति जो है कौन सी क्लासिफिकेशन स्कीम से संबंध रखते हैं? Which classification scheme is related to two person, ध्यान रखना जल्दी से बताया आप। सवाल मेरा अगला ये है, सॉरी, विच क्लासिफिकेशन स्कीम, ये कई बार सवाल पूछा जाता है कि J C M Hansen and Charles Martel is related to which classification scheme. ये दो व्यक्ति हैं जो है ना कौन सी वर्गीकरण पद्धति से संबंध रखते हैं, जे सी एम हैंसन और चार्ल्स मार्टल, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल एक ही गुरुआ जी ने कहा है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन, क्या बात है। संगीता जी शर्मा ने भी अच्छा आंसर दिया है एलसीसी, बिल्कुल सही आंसर दिया आपने एलसीसी, ठीक है ना, बिल्कुल। तो ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वहां पर ऑप्शन बनेंगे, वहां पर वहां पर ऑप्शन कैसे बनेंगे, वहां पर दे देंगे आपको इधर यूडीसी, तो यूडीसी में दे देंगे आपको Henry Law Fontaine, Henry Law Fontaine and Paul Otlet, ठीक है ना भाई, पॉल ऑटलेट। तो उसी तरीके से ध्यान रखना है, जब सवाल आ जाए भाई हेनरी लो फॉन्टेन और पॉल ऑटलेट ये यूडी ये यूडीसी से है, ठीक है ना, लेकिन ध्यान रखना जेएमसी हैंसन और चार्ल्स मार्टल जो है ये ध्यान रखना कौन सी वर्गीकरण पद्धति से है, ये ध्यान रखना है एलसीसी। एलसीसी का मतलब होता है लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस क्लासिफिकेशन, जो कब आई थी भाई, 1904 में आई थी, ठीक है ना भाई। आपके सिलेबस में 10 वर्गीकरण पद्धतियां हैं और अभी हमने शुरू कर दिया है राजस्थान का जो सेकंड ग्रेड थर्ड ग्रेड है, न्यू अपडेटेड कोर्स शुरू कर दिया हमने, और हमारा टारगेट है कि 15 मई से पहले पहले आपके मई के अंदर दो वैकेंसी आएगी, एक तो अभी पाँच सौ सड़सठ वाली आएगी और एक संस्कृत डिपार्टमेंट वाली भी आने वाली है। तो दोनों वैकेंसी में हमने न्यू अपडेटेड कोर्स कराया था। ऐसा आपको पहली बार पता चला होगा शायद कि हमने पिछली बार भी कोर्स करवाया था, लेकिन इस बार हमने बिल्कुल नया अपडेटेड कोर्स करवाया ताकि हर चीज आपको नहीं है और बिल्कुल थ्योरी के साथ और बहुत ज्यादा डीपली पढ़ाया ताकि एक भी सवाल आउट जो है आउट ऑफ सिलेबस की बात ना हो। एक एक चीज हमने पढ़ाया है। सर बिहार का कब से स्टार्ट होगा? बिहार का भी शुरू हो चुका है, बिहार लाइब्रेरियन का भी शुरू हो चुका है। इस बार हमने ये डिसाइड किया है कि पंद्रह, पंद्रह फरवरी, सॉरी, अ, पंद्रह मई से पहले आपको बिहार, राजस्थान इन सब का कोर्स पूरा हो जाएगा रिकॉर्डेड, और जैसे ही वैकेंसी आएगी तो हम उसके बाद लाइव कोर्स शुरू करेंगे एज ए वो क्या क्या कहते हैं उसको रिवीजन के तौर पर, ताकि क्या है कि अभी से आप प्रॉपर नोट्स बना लोगे ना तो बाद में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल। अगर देखिए इसमें भी एक बहुत अच्छी बात है कि यूडीसी में अगर व्यक्ति का नाम आ जाए तो हेनरी लो फॉन्टेन, लेकिन यूडीसी में अगर किसी इंस्टीट्यूट के द्वारा स्थापित किया गया है तो यूडीसी में ध्यान रखना फिड आएगा। क्या आएगा दोस्तों? फिड आएगा। और लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस में किसके द्वारा पब्लिश की गई? ये लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस के द्वारा ही पब्लिश की गई थी। ठीक है ना दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, a librarian looks back is the autobiography. A librarian looks back किसकी आत्मकथा है भाई? जल्दी से बताएं आप, जल्दी से बताया। सर केवीएस नेक्स्ट ईयर होगा क्या? केवीएस नेक्स्ट ईयर नहीं होगा केवीएस, बिल्कुल। We have already Telangana Gurukul when start sir, we have already started. Harshit सही कह रहे हैं, I have already started Telangana Gurukul batch on our app. बिल्कुल we have already started Telangana Gurukul batch, ठीक है ना, हमने तेलंगाना गुरुकुल बैच को स्टार्ट कर दिया है, बिल्कुल ध्यान दीजिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, ए लाइब्रेरियन लुक्स बैक। ये किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? डॉक्टर एस आर रंगानाथन की। जो ये क्या है भाई? आत्मकथा है। आत्मकथा का मतलब होता है ऑटोग्राफी, बायो ऑटोग्राफी। तो ये बायो ऑटोग्राफी किसकी है भाई? डॉक्टर एस आर रंगनाथन की है, ध्यान रखना। तो बताइए भाई, एक सवाल ये भी आता है कि who called, who call him father of, father of library science, father of library science किसने जो है डॉक्टर एस आर रंगनाथन को पुस्तकालय विज्ञान का पिता कहा था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से बताएं। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने डॉक्टर एस आर रंगनाथन को फादर ऑफ लाइब्रेरी साइंस कहा था? जल्दी से बताएं आप। बिल्कुल एडिटेड बाय पी एन कोला साहब, बिल्कुल बहुत अच्छा आंसर है, ठीक है ना भाई।
जल्दी से बताइए। Tell me detail sir, tell me detail. Harshit ji कह रहे हैं just just download the app, download the app online school India. बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा आंसर है, ध्यान रखना। किसने कहा था भाई डॉक्टर एस आर रंगनाथन को पुस्तकालय विज्ञान का पिता किसने कहा था? इस ये कहा था मॉरिस गाय गायवर ने, ध्यान रखना, जी वाई ए आर, ठीक है ना भाई। मॉरिस गायवर नाम का व्यक्ति है, इन्होंने कहा था, ये ध्यान रखना 1948 में। ये व्यक्ति कौन थे? दिल्ली डीयू, दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे। कौन थे दोस्तों? ये दिल्ली यूनिवर्सिटी के क्या थे? वाइस चांसलर थे, ध्यान रखना। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर कौन? दिल्ली यूनिवर्सिटी। तो मॉरिस साहब जो थे दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर थे। जब 1948 में इन्होंने डॉक्टर एस आर रंगनाथन को दिल्ली यूनिवर्सिटी में बुलाया था और वहां पर वो एक जो है प्रोफेसर, लाइब्रेरियन प्रोफेसर के रूप में वहां पर काम किया था। बिल्कुल 1948 में ये वाइस गायकर जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी के वाइस प्रिंसिपल थे, ठीक है दोस्तों। और सबसे बड़ी बात मैं इस कॉलेज, इस क्लास के माध्यम से कहना चाहता हूं कि हमने बहुत चार कोर्स हमने शुरू कर दिया है। अभी बिल्कुल जो भी हम पढ़ा रहे हैं बिल्कुल न्यू अपडेटेड कोर्स पढ़ा रहे हैं, ध्यान रखना, बिल्कुल नया। पुराना जो अभी हमने पढ़ाया था दो तीन महीने पहले वो भी है, हम नया अपडेटेड कोर्स पढ़ा रहे हैं हमारे इस बार बहुत अच्छी प्लानिंग के साथ। एक तो सबसे बड़ी हमारी जो है कोर्स की बात है, सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों, ये राजस्थान सेकंड ग्रेड थर्ड ग्रेड और इसके अंदर ऐड कर देना संस्कृत विभाग वाले, संस्कृत विभाग वाली वैकेंसी भी आ रही है। एक ही कोर्स में तीनों का मिल जाएगा आपको, ठीक है ना भाई, एक ही कोर्स के अंदर तीनों का मिल जाएगा। जो विद्यार्थी सेकंड ग्रेड की तैयारी करना चाहते हैं, थर्ड ग्रेड की तैयारी करना चाहता है या संस्कृत विभाग में आने वाले, इन तीनों की जो तैयारी करना चाहता है, इन तीनों का जो कोर्स है आपको एक साथ मिल जाएगा, अलग अलग लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन दोनों, इन तीनों में थोड़ा सा चेंज रहेगा। जो भी चेंजेस होगा हम उसको बाद में उसके अंदर ऐड कर देंगे, जब भी आएगा। वैसा सिलेबस पुराना वाला रहेगा, अगर मान लो कुछ चेंजेस हो जाता है उसके अंदर हम ऐड कर देंगे। बिहार वाला भी हमने शुरू कर दिया, बिल्कुल न्यू अपडेटेड, बिहार का भी न्यू अपडेटेड है, ठीक है ना भाई। तेलंगाना गुरुकुल के लिए हमने बैच शुरू कर दिया है, बिल्कुल तेलंगाना वालों के लिए अगले वीक से टेस्ट सीरीज भी शुरू हो जाएगी। तेलंगाना वाले जो बहुत सारे बच्चे जो है उनके लिए अगले वीक से ये भी शुरू कर दिया हमने। ये थोड़ा अभी एमपीपीएस का और नेट का ये अभी हमने नहीं किया है, एक्चुअली इसका कारण है कि अभी मैं थोड़ा सा बिजी हूँ, क्योंकि राजस्थान, बिहार, तेलंगाना इनका शुरू कर दिया, अभी हमने नेट का अभी शुरू नहीं किया है। हिमाचल की अभी आएगी और हरियाणा का भी हमने शुरू कर दिया है दोस्तों, हरियाणा का भी हमने शुरू कर दिया है, ठीक है।
इस बार कुछ हमने नया किया है, ठीक है ना, समथिंग न्यू दिस टाइम. इस बार हमने बहुत सारी चीजें नहीं की है, जिसको समझ में नहीं आता है वो आप ऐप को डाउनलोड कीजिए। इस बार हमने हर एक टॉपिक का क्या बनाया है, वीडियो बनाया। एक तो सबसे बड़ी बात है कि न्यू अपडेटेड कोर्स है, न्यू अपडेट पूरा जो कोर्स होगा हमारा न्यू अपडेटेड होगा, बिल्कुल पूरा नया कोर्स है। ऐसा नहीं है कि भाई यूट्यूब यूट्यूब की क्लास उठाकर ऐप के अंदर डाल देंगे, ऐसा नहीं है, बिल्कुल पूरा न्यू अपडेटेड है। हमारे एंडलाइन है पंद्रह मई, पंद्रह मई से पहले पहले हम पूरा कोर्स करवा देंगे ताकि राजस्थान, बिहार, तेलंगाना वाले सभी लोग इसको आराम से रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा, और इस बार हमने जो कोर्स लेकर आए हैं वो लेकर आए हैं बाईलिंगुअल। बाईलिंगुअल का मतलब होता है दोनों भाषाओं में, ठीक है ना। सबसे पहले वीडियो है, वीडियो के नीचे उसकी पीडीएफ है और पीडीएफ के नीचे उसी की क्या है दोस्तों, टेस्ट सीरीज है, ठीक है ना। आप ऐप को डाउनलोड कीजिए, फिर आप कोर्स में जाकर कुछ डेमो दिया हुआ है उस डेमो को देख लीजिए। अब इसको तैयारी करने के क्या है, सबसे पहले पीडीएफ से क्या बना लो, सबसे पहले नोट्स बना लो आप अच्छी तरीके से, ठीक है। नोट्स मेकिंग, नोट्स बनाने में आपको ज्यादा से ज्यादा 20 से 30 मिनट लगते हैं, ठीक है ना भाई, क्योंकि पीडीएफ के अंदर बाइलिंगुअल मेथड है। बाइलिंगुअल का मतलब होता है हिंदी और इंग्लिश दोनों है, ठीक है ना भाई। तो जो हिंदी मीडियम वाले हिंदी मीडियम है, इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश मीडियम है। उसके बाद इसके बाद नोट्स बनाने के बाद उसके बाद वॉच क्लास, इस वीडियो को आप देख लीजिए ताकि आपको हर एक चीज क्लियर हो जाए। जब दोनों चीज हो जाए और लास्ट में तीसरी चीज है आपको टेस्ट दे दीजिए ताकि आपको ये पता चल जाएगा कि मुझे कितना याद हुआ या नहीं हुआ है, ठीक है ना भाई। सर लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड का कोर्स ले तो केवीएस का भी उसी में आ जाएगा क्या? बिल्कुल, उसके अंदर आप कल एक बार बात कीजिए, ठीक है ना भाई, ये चीज ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, Who was the first director of INSDOC? INSDOC के प्रथम निदेशक कौन थे? जल्दी से आंसर दीजिए आप, ठीक है ना, जल्दी से आंसर दीजिए आप सभी कि जो है इंस्डॉक के प्रथम अध्यक्ष निर्देशक कौन थे? Who was the first director? बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार सवाल पूछा गया था, ठीक है ना। जल्दी से बताएं भाई, इंस्डॉक के प्रथम निदेशक कौन थे? Sir Rajasthan librarian third grade का लो तो बिल्कुल केवीएस का मिल जाएगा उसके अंदर, आप केवीएस का ही ले लीजिए। बोलता राम जी मीणा को कह रहा हूं, आप केवीएस का ले लीजिए, उसके अंदर राजस्थान का भी मिल जाएगा आपको। केवीएस वाला पड़ा है वो भी, उसके अंदर राजस्थान वाला भी मिल जाएगा। जल्दी से हमारी क्लास को लाइक कीजिए भाई, जल्दी से लाइक कीजिए। बिल्कुल इसमें वो मुझे पता था लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज होंगे आप इसके अंदर, इसके अंदर लोग या तो इसको करेंगे या फिर इसको करेंगे। अब दोनों में से कौन सा सही आंसर है भाई, जल्दी से बताइए।
ध्यान रखना है बी एस केसवन साहब है। कौन है भाई? बी एस केसवन साहब। ए राइट होगा, ध्यान रखना। बी एस केसवन साहब जो है, इनको जो है इंस्टो का प्रथम डायरेक्टर बनाया गया था। किसका भाई? इंस्टो का प्रथम डायरेक्टर किसे बनाया था? बी एस केसवन साहब को बनाया गया था। ए आंसर सही होगा, ध्यान रखना, A answer B S Kesavan साहब। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल बी एस केसवन साहब होगा इसका सही आंसर। ठीक है, बी एस केसवन साहब को क्या कहा जाता है? ध्यान रखना, father of father of INB. INB का मतलब क्या होता है? इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी के पिता किसे कहा जाता है? बी एस केसवन साहब को कहा जाता है, ध्यान रखना। किसे कहा जाता है भाई? ए ए होगा, ध्यान रखना। तो बी एस केसवन साहब है जिन्हें फादर ऑफ आईएनबी, आईएनबी के पिता भी कहा जाता है, और इंस्टॉक के प्रथम डायरेक्टर थे। और इंस्टॉक की स्थापना कब हुई थी, जल्दी से बताएं आप। इंस्टॉक की स्थापना कब हुई थी, जल्दी से बताएं आप, जल्दी से बताएं भाई। इंस्टॉक की स्थापना मैं या फर्स्ट डायरेक्टर, फर्स्ट डायरेक्टर जो है पूछा हमने, इंस्टॉक की स्थापना कब हुई थी, जल्दी से बताएं। कपिल मीना जी कह रहे सर आप मेरा नाम तो लो कभी लेते ही नहीं हो। बिल्कुल ले लिया मैंने। केवीएस, केवीएस की वैकेंसी अब दो साल पहले आएगी नहीं वापस, ध्यान रखना। बिल्कुल जितेंद्र जी सैन, उन्होंने कहा है कि भाई इंस्टॉक की स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ बावन में हुई थी। अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों, हु पब्लिश्ड, ध्यान दीजिए आप, अगला वेरी इंपॉर्टेंट है, who published the guideline on information literacy for life long learning. जीवन भर सीखने के लिए सूचना साक्षरता पर दिशा निर्देश किसने प्रकाशित किए थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये आपके यूजीसी नेट सेट लेवल का सवाल है कि निम्नलिखित में से किसने प्रकाशित किया था guidelines, guidelines on information literacy for life long learning. Life long learning मैंने देखो कैसे याद किया था, बताऊंगा मैं आपको। थ्योरी क्लास कब करेंगे सर? बिल्कुल थ्योरी क्लास उसी के अंदर आ जाएगी आपको। सर इंस्टो के फाउंडर कौन है सर? इंस्टो के फाउंडर, अब थोड़ा सा मैं दिमाग से निकल गया है, चलो मैं उसको चेक करके बताऊंगा आपको, ठीक है ना, इस मैसेज के अंदर डाल दूंगा मैं, ठीक है। बिल्कुल ध्यान दीजिए आप। नहीं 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 नहीं, इसके अंदर आप जल्दी से बताइए आप, एक एक गुरुआ जी गलत कर लिया, वापस पढ़ो आप इसको। Guideline on information literacy for life long learning, इसके अंदर इफ्ला होगा। क्या होगा दोस्तों? इफ्ला होगा इसके अंदर। जितेंद्र जी सैन सही आंसर बताया आपने। इसको मैंने याद कैसे किया देखो, लर्निंग में एल आ रहा है, लाइफ में एल आ रहा है, लॉन्ग में एल आ रहा है और लर्निंग में भी एल आ रहा है। देखो लिटरेसी में एल, लाइफ में एल, लॉन्ग में एल, लर्निंग में एल, तो एल से मैंने याद किया इफ्ला। क्या याद किया मैंने? इफ्ला याद किया था, ध्यान रखना इसको, इसको ट्रिक से याद किया था। Literacy for life long learning, life long learning, learning से इफ्ला, ला याद हो गया, ध्यान रखना इसको इस तरीके से याद करना। IFLA is the right answer, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। महाराष्ट्र की वैकेंसी बहुत जल्द देखने को मिलेगी आपको, ठीक है ना, इफ्ला ही है सर, ठीक है दोस्तों, ये चीज आपको ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, which of the following year was declared as the international book year? ध्यान रखना, international book year by UNESCO. UNESCO द्वारा निम्नलिखित में से किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय पुस्तकालय वर्ष घोषित किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोहन जी कह रहे, मोहन जी श्रीवास्तव कह रहे सर आप मेरा नाम नहीं लेते, बिल्कुल नाम ले लिया आपका मैंने। जल्दी से आंसर बताइए आप, कौन से ईयर को इंटरनेशनल बुक ईयर कहा जाता है भाई? जल्दी से बताइए आप मुझे। बिल्कुल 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 1972। तो ध्यान रखना 1972 को इंटरनेशनल बुक ईयर, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल बुक ईयर जो है घोषित किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक जो वर्ष है उन्नीस सौ बहत्तर को घोषित किया गया था, किसके द्वारा भाई? यूनेस्को के द्वारा घोषित किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है APLA, A P L A. APLA को मैंने अभी बताया था आपको। ए का मतलब क्या हो गया? आंध्र, आंध्रा, ठीक है भाई। पी का मतलब प्रदेश, आंध्र प्रदेश जो पहला पुस्तकालय संघ था, ठीक है ना, लाइब्रेरी एसोसिएशन आंध्र प्रदेश। एल से हो जाएगा लाइब्रेरी और ए से हो गया एसोसिएशन। आंध्र प्रदेश लाइब्रेरी एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी आपको पता है? ये तो पता है सबको, ये 1914 सबको पता है। कोई डेट बता सकता है मुझे जल्दी से विथ डेट? किसी को डेट याद है क्या? बिल्कुल जल्दी से बताइए, इसकी डेट बताइए मुझे, कौन सा डेट, अगर किसी को डेट याद है तो बताइए आप। केवीएस की कट ऑफ जल्द आएगी आपको, 31 मार्च से पहले पहले केवीएस का आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा, ठीक है ना। डेट क्या हो सकती है भाई जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल आंध्र प्रदेश लाइब्रेरी एसोसिएशन, इसकी डेट क्या हो सकती है? तो डेट आपको याद रखना है 10 अप्रैल, 10 अप्रैल 1914। क्या है भाई? 10 अप्रैल 1914 होगी। 13 अप्रैल नहीं होगा मोहन जी, 10 अप्रैल 1914 जो है उसके अंदर एपला की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, national testing agency NTA. NTA के बारे में जानते हैं, अपना जो यूजीसी नेट सेट का एग्जाम कौन करवाते हैं? तो यूजीसी नेट सेट का जो एग्जाम कौन करवाते हैं? एनटीए करवाती है। तो एनटीए की स्थापना कब की गई थी? राष्ट्रीय प्रशिक्षण एजेंसी एनटीए की स्थापना कब की गई थी? ये ये क्लास सर्किट के लिए उपयोगी है क्या? बिल्कुल, ये क्लास सबके लिए उपयोगी है नरेश जी, बिल्कुल सबके लिए उपयोगी है। एनटीए, एनटीए के बारे में आपने सुना है, जो भी हाई लेवल का जो एग्जाम होता है, यूजीसी नेट है, उसका जो है एग्जाम है, ये एनटीए हमारा एग्जाम करवाती है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना ध्यान रखना आपको नवंबर 2017 में। कब हुई थी? नवंबर 2017 में एनटीए की स्थापना हुई थी। ठीक है ना भाई, ये चीज आपको ध्यान रखना। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है, which of the following provides matching grants for establishing children corner in public libraries? निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक पुस्तकालयों में, वेरी इंपॉर्टेंट है भाई, इनमें से कौन सा ऐसा पब्लिक लाइब्रेरी में चिल्ड्रन कॉर्नर स्थापित करने के लिए मिलान अनुदान प्रदान करता है भाई? वेरी इंपॉर्टेंट। निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा संस्था या कौन सा इंस्टीट्यूट है जो पब्लिक लाइब्रेरी में एक चिल्ड्रन कॉर्नर, बच्चों के लिए भी एक कॉर्नर व्यवस्थित हो, उसके लिए जो है बिल्कुल अनुदान देता है। अनुदान का मतलब होता है ग्रांट प्रदान करने का काम करता है। जल्दी से बताइए भाई, चिल्ड्रन, चिल्ड्रन के लिए कौन देता है भाई, जल्दी से बताइए। बिल्कुल triple R L F, triple R L F, triple R L F की स्थापना कब हुई थी? 22 मई 1972 के अंदर। ठीक है ना भाई, ट्रिपल आर एल एफ की स्थापना कब हुई थी? 22 मई 1972 के अंदर। और राजा राम मोहन राय कहाँ पर है भाई? कलकत्ता के अंदर है। ये कहाँ पर है? कलकत्ता के अंदर है। तो ट्रिपल आर एल एफ की जो स्थापना है 22 मई 1972 के अंदर हुई थी, ये भी आपको ध्यान में रखना है। बिल्कुल पूजा कश्यप जी कह रहे हैं उन्नीस सौ बहत्तर। बिल्कुल सुमन मंजिल जी बहुत अच्छा जवाब दिया आप सभी ने। ठीक है, बिल्कुल उन्नीस सौ बहत्तर होगा। अगला क्वेश्चन है भाई, वेरी इंपॉर्टेंट है कि I L A L M Padhya, Padhya sorry, I L A L M Padhya award किसको दिया जाता है भाई? ये इला नहीं है, ये I L A है। ठीक है ना भाई, I L A के द्वारा एक एल एम पाध्या अवार्ड दिया जाता है, ये किसको दिया जाता है भाई? जल्दी से बताइए आप। I L A के द्वारा एल एम पाध्या अवार्ड दिया जाता है, ये किसको दिया जाता है? जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल Sir KVC cut off OBC की कितनी रहेगी? राजू मथाना जी, मैं राजू जो केवीएस से संबंधित जो भी सवाल मुझे पूछ रहे हैं, मैं उन लोगों को ये कहना चाहता हूं, आप थोड़े सप्ताह भर और ज्यादा धैर्य रखिए, उसके बाद ही अपन के सामने वास्तविकता आएगी। अभी ऐसी झूठ बोलने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि अभी किसी को पता नहीं है नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा, किसी को ये पता नहीं है डाउट क्लास का बोनस देंगे या फिर कैसे मेरिट बनेगी, ठीक है ना दोस्तों, ये चीज है। जितेंद्र जी सैन कह रहे सर मुझे सेकंड ग्रेड थर्ड ग्रेड क्लास लेनी है तो क्या करना होगा? जितेंद्र जी आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, एक ब्लैक कलर का लोगो आएगा, उसके अंदर कोर्स पे क्लिक करोगे तो चालू हो जाएगा। बिल्कुल ध्यान रखना है। तो I L A L M Padhye जो अवार्ड है वो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी को दिया जाता है। किसको दिया जाता है भाई? University library. किरण जांगीर जी बिल्कुल गलत बता दिया, मुझे पता था आप इसमें और इसमें लोग कंफ्यूज होंगे, तो ध्यान रखना ये लाइब्रेरी को दिया जाता है, लाइब्रेरियन को नहीं दिया जाता। मुझे पता था कि आप लोग कंफ्यूज होंगे आप, ठीक है ना भाई। नहीं, नॉर्मलाइजेशन होगा, एक एक गुरुआ जी बिल्कुल नॉर्मलाइजेशन होगा, लेकिन नॉर्मलाइजेशन के भी बहुत सारे अलग अलग फॉर्मूला होता है। अब वो कौन सा फॉर्मूला फॉलो करेंगे अभी अपन को आइडिया नहीं है, इसलिए मैं जब तक मेरे पास कोई ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन नहीं होती मैं इसलिए आपके साथ शेयर नहीं करता हूं। मैं आपको किसी प्रकार से गुमराह नहीं करना चाहता, इसलिए सप्ताह भर और रखिए, धैर्य रखिए, एक, एक लिस्ट आ जाएगी तीन गुना कटो। अब कुछ लोग कह रहे हैं तीन गुना पास करेंगे, कुछ लोग कह रहे हैं पांच गुना पास करेंगे केवीएस के अंदर। कल एक बहुत विद्वान मिला था मुझे, वो कह रहा है कि सर जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को तीन गुना पास करेंगे, जबकि एससी एसटी को पांच गुना पास करेंगे। तो इस तरीके से भी बहुत सारे सवाल डाउट आ रहे हैं, ये चीज आपको ध्यान रखना। बिल्कुल यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी के ध्यान रखना। तो ये ध्यान रखना एल एम पाध्य जो अवार्ड है ये यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी को दिया जाता है। तो स्कूल लाइब्रेरी के लिए अवार्ड कौन सा होता है भाई, जल्दी से बताओ। आईएलए के द्वारा बेस्ट स्कूल लाइब्रेरी अवार्ड कौन सा दिया जाता है, <coughs> जल्दी से बताइए आप, जल्दी से बताइए आप सभी। बिल्कुल, तो स्कूल लाइब्रेरी जो अवार्ड है ये स्कूल सॉरी स्कूल लाइब्रेरी के लिए कौन सा अवार्ड दिया जाता है आईएलए के लिए, जल्दी से बताएं भाई। यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी के लिए आपने बता दिया एल एम पाध्य अवार्ड है, स्कूल लाइब्रेरी के लिए कौन सा अवार्ड दिया जाता है? बिल्कुल धनलक्ष्मी जी, बहुत शानदार आंसर आंसर है भाई। तो बेस्ट स्कूल लाइब्रेरी के लिए एस एम गांगुली अवार्ड, बहुत शानदार जवाब है। एस एम गांगुली जो अवार्ड है, एस एम गांगुली अवार्ड है, वो ध्यान रखना है आपको, school library best school library के लिए दिया जाता है, ठीक है ना भाई, बेस्ट स्कूल लाइब्रेरी के लिए दिया जाता है। और एक ध्यान रखना पीवी वर्गीस अवार्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। पीवी वर्गीस जो अवार्ड है ये हमेशा दिया जाता है बेस्ट आर्टिकल के लिए, किसके लिए भाई? बेस्ट आर्टिकल के लिए। एक सी डी शर्मा अवार्ड भी जो ध्यान रखना है, ये भी हमेशा ध्यान रखना आईएलए के द्वारा बेस्ट आर्टिकल के लिए दिया जाता है। किसके लिए भाई? बेस्ट आर्टिकल के लिए। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा। चाहे बिहार की वैकेंसी जून के अंदर आएगी आपके, बिल्कुल जून के अंदर आएगी, ठीक है ना। तो आपको ध्यान रखना है यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी के लिए पादी अवार्ड होगा, और जबकि स्कूल लाइब्रेरी के लिए आपको एस एम गांगुली अवार्ड और पीवी वर्गीस और सी डी शर्मा, पीवी वर्गीस और सी डी शर्मा जो अवार्ड है ये बेस्ट आर्टिकल के लिए होगा। किस लिए होगा? बेस्ट आर्टिकल के लिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। Delhi library association DLA was founded on. Delhi library association को पाया गया या दिल्ली लाइब्रेरी एसोसिएशन की स्थापना की गई थी, जल्दी से बताइए भाई। बिल्कुल सर, बिहार की वैकेंसी, बिहार की वैकेंसी जून के अंदर प्रस्तावित है दोस्तों। दिल्ली लाइब्रेरी एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? दिल्ली लाइब्रेरी एसोसिएशन, ध्यान रखना। मैं देखो यार बच्चे लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं। एक तो सवाल बनता है दिल्ली लाइब्रेरी एसोसिएशन, ठीक है ना भाई, दिल्ली लाइब्रेरी एसोसिएशन। एक बनता है दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी, ध्यान रखना दिल्ली पब्लिक लाइब्रेरी। तो ध्यान रखना है पब्लिक लाइब्रेरी तो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है, ये डिपॉजिटरी लाइब्रेरी भी होती है, ठीक है। लेकिन ये दिल्ली लाइब्रेरी एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल 10 मार्च, टेंथ मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को ध्यान रखना, 10 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को जो है ये दिल्ली लाइब्रेरी में हुई थी। बिल्कुल बिल्कुल, ये 10 मार्च आपको याद रखना आपको, ठीक है ना, 10 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस को, टेंथ मार्च। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार इस तरीके से भी सवाल पूछा जाता है, इसलिए आपको इसमें भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है दोस्तों। आगे अगला क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट है, who is known as biblioclast. किसे बिब्लियोक्लास्ट कहा जाता है? बिब्लियोक्लास्ट के नाम से किसे जाना जाता है? ये ध्यान रखना है, लाइब्रेरी की टर्मोलॉजी होती है, ध्यान रखना, लाइब्रेरी की टर्मोलॉजी होती है, इन टर्मोलॉजी को आपको थोड़ा ये याद रखना है, ठीक है ना भाई। Who is known as biblioclast, ठीक है ना भाई, बिब्लियोक्लास्ट। जैसे अभी यूजीसी नेट के अंदर आया था बिब्लियोफाइल, आया था कि नहीं आया था भाई दोस्तों? ये बिब्लियोफाइल जो सवाल है ये यूजीसी नेट के अंदर आया था अभी, ठीक है ना, तेरह तारीख को जो नेट का एग्जाम हुआ था उस दिन आया था बिब्लियोफाइल, बिब्लियोफाइल आ गया, ठीक है ना भाई। तो बिब्लियोक्लास्ट का मतलब क्या होता है मुझे पता था यहाँ पर लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज होंगे, तो ध्यान रखना है बिब्लियोक्लास्ट का मतलब होता है ए डेस्ट्रॉयर ऑफ बुक्स, एक किताबों को नष्ट करने वाला, ध्यान रखना किताबों को नष्ट करने वाला, डेस्ट्रॉय का मतलब होता है नष्ट करना, ठीक है ना। तो किताबों को नष्ट करने वाले को क्या कहते हैं, बिब्लियोक्लास्ट कहते हैं। बिब्लियोफाइल क्या होता है भाई, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल दुर्गा जाट, दुर्गा जाट ने कहा सर तेलंगाना क्लास कब? तेलंगाना की क्लास शुरू हो चुकी है, ऐप के अंदर शुरू हो चुकी है, तेलंगाना गुरुकुल शुरू हो गई। बिल्कुल ए बुक लवर, जो एक किताब को लव करता है ना, जो किताब से प्रेम करता है उसको क्या कहते हैं, बुक लवर कहते हैं। तो बुक लवर, बिब्लियो, बिब्लियोफाइल का मतलब क्या होता है, एक बुक लवर होता है। क्या होता है दोस्तों, बुक, जो एक किताब को पसंद करता है उसको क्या कहते हैं, बुक लवर कहते हैं, ठीक है ना। एक और वर्ड आता है बिब्लियोक्लैप्ट, एक वर्ड आता है बिब्लियोक्लैप्ट। तो बिब्लियोक्लैप्ट का मीनिंग क्या होता है, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल बुक लवर को कहते हैं, बिब्लियोफाइल का मतलब होता है आपके बुक लवर हो गया। एक वर्ड आता है बिब्लियोक्लैप्ट, बिब्लियोक्लैप्ट क्या होता है, चोरी करने वाला, क्या बात है, बिल्कुल बिल्कुल। गोल्डी गुप्ता जी कह रहे हैं I am a bibliophile, bibliophile क्या होता है? बिल्कुल स्टॉल बुक्स, स्टॉल बुक्स, जो व्यक्ति किताबें चुराता है उसको क्या कहते हैं भाई, बिब्लियोक्लैप्ट कहते हैं। क्या कहते हैं भाई, बिब्लियोक्लैप्ट। तो बिब्लियोक्लैप्ट का मतलब होता है किताबें चोरी करने वाला, किताबें चोरी करने वाला। क्या है दोस्तों, किताबें चोरी करने वाला जो क्या होता है भाई, बिब्लियोक्लैप्ट होता है। क्या होता है दोस्तों, बिब्लियोक्लैप्ट होता है। बिल्कुल पुस्तक चोरी करने वाला, स्टॉल बुक्स जो होता है वो बिब्लियोक्लैप्ट हो गया, ठीक है दोस्तों। और जो भी इस क्लास को देख रहे हैं, हमारे इस बार राजस्थान में थोड़ा सा एक्चुअली कट ऑफ थोड़ा ज्यादा ऊपर चढ़ गई थी, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ से करीबन 100 प्लस, पहले हमें लग रहा था कि हमारे यहाँ से 150 प्लस सिलेक्शन होंगे, लेकिन इस बार हमारे यहाँ से 100 प्लस लोगों का राजस्थान में सिलेक्शन हुआ है। और मैं उन सबको इस क्लास के माध्यम से बधाई देना चाहता हूँ और आपका भविष्य इसी तरीके से उज्जवल रहे। और जो विद्यार्थी राजस्थान में सेलेक्ट हो चुके हैं वो अभी से सेकंड ग्रेड की तैयारी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि सेकंड ग्रेड की भी बहुत जल्द वैकेंसी आने वाली है। Who originated the concept of library college? पुस्तकालय महाविद्यालय की अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया था भाई, जल्दी से बताइए आप, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
किस व्यक्ति ने लाइब्रेरी कॉलेज के कॉन्सेप्ट को बताया था भाई? जल्दी से बताइए। बिल्कुल। सुरुचि जी कह रहे हैं सर पानी बैठ कर पीजिए। बिल्कुल, thank you for your good suggestion, but actually इतना याद नहीं रहता है। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद for your good suggestion, but actually याद रहता नहीं है। ठीक है ना, जल्दी से बताइए आप, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लाइब्रेरी कॉलेज के कॉन्सेप्ट को किसके द्वारा शुरू किया गया था? बिल्कुल जल्दी से बताइए आप। महेंद्र कुमार महा महावर जी। तो ध्यान रखना लाइब्रेरी कॉन्सेप्ट जो ये बिल्कुल आपके राजस्थान सेट लेवल के जो क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों, तो लाइब्रेरी जो, जो ये कॉन्सेप्ट है, कॉलेज है, कॉलेज वाला जो कॉन्सेप्ट है कौन लेकर आया था भाई? ये लेकर आया था लुइस शॉर्ट्स। कौन लेकर आया था? लुइस शॉर्ट्स लेकर आया था भाई, ध्यान रखना आपको। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा सी। क्या होगा भाई? सी होगा सही आंसर, ध्यान रखना। ये व्यक्ति किससे संबंधित है जल्दी से बताओ, और ये भी व्यक्ति किससे, ये पहला बताइए भाई, पैट्रिसिया बी नैप, ये व्यक्ति किससे संबंधित है? आपने वर्ड सुना होगा, अगर ये वर्ड सुना होता किससे संबंधित है जल्दी से बताओ आप। ये पैट्रिसिया बी नैप किससे संबंधित है जल्दी से बताइए आप। चेतन जी कह रहे sir NET cut off, NET cut off मैं कल बताऊंगा आपको, क्योंकि मैंने अभी एनालिसिस किया नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि 50 से अबव ही जाएगी, मुझे ऐसा लग रहा है। ठीक है ना, जिस तरीके से है 50 से अबव ही जाएगी। ठीक है ना, बताइए भाई ये पैट्रिसिया बी नैप है ना, ये किस आदमी के साथ जुड़ा हुआ वर्ड है? और ये भी ध्यान रखना है, ये भी जे डी बर्डन साहब, जे डी बर्नाल साहब, जे डी बर्नाल साहब। नहीं नहीं नहीं, एक्सटेंशन एजुकेशन नहीं होगा, मोहित कुमार जी गलत बता दिया आपने। देखिए ये तो बना है यूजर एजुकेशन से, ये लोग जो है पैट्रिसिया बी नैप है, ये यूजर एजुकेशन से जुड़े हुआ है, और जे डी बर्नाल जो है ये जुड़े हुए यूजर स्टडीज से। ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखना। यूजर स्टडीज से जुड़े हुए जे डी बर्नाल साहब, कौन जुड़े हुए? जे डी बर्नाल साहब, ध्यान रखना। ठीक है, और पैट्रिसिया बी नैप है ये यूजर एजुकेशन से जुड़े हुए हैं, उपयोगिता शिक्षा और उपयोगिता अध्ययन, ध्यान रखना। ठीक है ना भाई, ये ध्यान रखना आपको। तो पैट्रिसिया बी नैप जो है यूजर एजुकेशन के प्रतिपादक है, बिल्कुल जेडी बर्नाल यूजर स्टडीज हो गए, बहुत शानदार जवाब आपका। और जेडी बर्नाल साहब है ये आपके यूजर स्टडीज से जुड़े हुए हैं। ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रखना।
अगला क्वेश्चन है SAUCE model, S A U C E, S A U, S A U C E model of information literacy was developed by, ठीक है ना भाई, वाज डेवलप्ड बाय, ठीक है ना भाई। सूचना साक्षरता का S A U C model किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो इंफॉर्मेशन लिटरेसी का एक मॉडल है एस ए you C E, ये किसके द्वारा शुरू किया गया था भाई, जल्दी से बताइए आप। ठीक है, एस का मतलब क्या हो गया, ए का मतलब क्या हो गया, यू का मतलब, सी का मतलब और ई का मतलब, जल्दी से बताइए आप, जल्दी से बताइए आप किसके ये जो S A you C model है, ये सूचना साक्षरता का जो मॉडल है ये किसके द्वारा शुरू किया गया था, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल पिचहत्तर क्वेश्चन है तो बिल्कुल चांस है आपके। ये इसका सही आंसर होगा ट्रेवर बॉन्ड के द्वारा, ध्यान रखना है ट्रेवर बॉन्ड के द्वारा। तो इंफॉर्मेशन लिटरेसी मॉडल जो है उसको डेवलप किया गया था ट्रेवर बॉन्ड के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? ट्रेवर बॉन्ड के द्वारा इसको शुरू किया गया था, बिल्कुल ट्रेवर बॉन्ड के द्वारा। एस का मतलब क्या हो गया, सेटिंग, बिल्कुल इसके फुल फॉर्म आते था बता दीजिए मुझे, सेटिंग द सीन। एस का मतलब हो गया सेटिंग द सीन हो जाएगा। ए से क्या हो गया, जिसको आप यू से यूज हो गया, ठीक है ना भाई, सी से कम्युनिकेशन हो गया, सी से कम्युनिकेशन हो गया, ई से इवोल्यूशन हो गया, इनकी फुल फॉर्म है ध्यान रखना। ए से क्या होगा, ए से अक्वायर, बिल्कुल से ध्यान रखना, ए से क्या हो जाएगा, अक्वायर हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है सूचना साक्षरता, जिसे हम कहते हैं इंफॉर्मेशन लिटरेसी, ठीक है ना भाई, बिल्कुल ध्यान रखना। सर केवीएस में आया था सर ये, तो ध्यान रखना ये मॉडल जो है ये आपको ट्रेवर बॉन्ड के द्वारा दिया गया था, बिल्कुल सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है कि who suggested the seven lamps of conduct as must for library professional, पुस्तकालय व्यवसायी के आचरण के साथ दीपक, आचरण के साथ दीपक का सुझाव किसने दिया था, जल्दी से बताइए आप। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सवाल कि निम्नलिखित में से कौन से व्यक्ति ने, ध्यान रखना सवाल दोनों पढ़ना है, सेवन लैम्प्स ऑफ कंडक्ट, तो सेवन लैम्प्स ऑफ कंडक्ट किसके द्वारा दिया गया, आचरण के साथ दीपक, ठीक है ना। नहीं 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 नहीं, सुशांत ब्रूस वो अलग है, सुभाष जी, अ, गंगवार जी वो अलग, वो अलग, बिल्कुल एक एक गुरुवार जी ने सही कहा है, आर एल मित्तल साहब ने, आर एल मित्तल साहब ने दिया था, ध्यान रखना। आर एल मित्तल साहब ने इसका आंसर दिया, सही इसका सुझाव दिया था। अगला क्वेश्चन है who has been referred as first grammarian of library classification किसे पुस्तकालय वर्गीकरण का प्रथम व्याकरणविद के रूप में संदर्भित किया गया है? मतलब निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को पुस्तकालय वर्गीकरण का ग्रामेरियन ग्रामेरियन का मतलब होता है व्याकरणाचार्य कहा गया था। किसके द्वारा व्याकरणाचार्य कहा, किसे व्याकरणाचार्य कहा गया था? जल्दी से इस क्लास को लाइक कीजिए भाई, जल्दी से इस क्लास को लाइक कीजिए। तो किसे व्याकरण ग्रामेरियन कहा गया था? राघव राघव जी करे प्रणाम, गुरुजी बिल्कुल प्रणाम। तो ग्रामेरियन किसे कहा गया था? डब्ल्यू सी बी सेठ साहब को। तो ध्यान रखना है डब्ल्यू सी बी सेठ साहब जो है इनको कहा जाता है फ़र्स्ट ग्रामेरियन, ध्यान रखना प्रथम व्याकरणाचार्य, first grammarian of, first grammarian of library classification, library classification. एक तो ये ध्यान रखना, एक सवाल ध्यान रखना, उसने जो है डब्ल्यू सी बी सेयर्स, ये रंगनाथन के क्या थे भाई? गुरु थे। कौन थे भाई? डॉक्टर एस आर रंगनाथन के गुरु थे डब्ल्यू सी बी सेयर्स। जब ये कहाँ के रहने वाले हैं? ये लंदन में, लंदन में रहने वाले हैं। जब 1924 में doctor S R Ranganathan London गए थे तो उनकी मुलाकात हुई थी गुरु से डब्ल्यू सी बी सेयर्स। इन्होंने पहली बार ध्यान रखना एक टर्म यूज किया था, फ़र्स्ट यूज टर्म, एक टर्म यूज किया था उन्होंने कैनन, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है भाई। सवाल आया कि भाई वर्ल्ड में सबसे पहले जो कैनन वर्ड है, कैनन को क्या कहते हैं हिंदी में? उपसूत्र, या हम कह सकते हैं सिद्धांत। तो सबसे पहले वर्ल्ड में कैनन शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? ठीक है ना भाई, कैनन शब्द का प्रयोग जो है किसके द्वारा किया था? तो कैनन शब्द का प्रयोग जो है ये क्या किसके द्वारा किया गया था? ये ध्यान रखना है डब्ल्यू सी बी सेयर्स के द्वारा किया गया था, ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना first grammarian of library classification भी डब्ल्यू सी बी सेयर्स को कहा जाता है, ठीक है ना। और उसके बाद जो है पहली बार सबसे पहले कैनन वर्ड टर्म को उन्होंने किया था, ठीक है। उसके बाद ध्यान रखना है इनकी जो कुछ चार किताबें अच्छी तरीके से याद रखना है, ठीक है ना भाई। चार किताबें कौन सी है? एक तो है grammar of classification, grammar of library classification, grammar of library classification, canon of library classification, ठीक है ना। तीसरी इंट्रोडक्शन टू लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन, चौथा हो जाएगा manual of library classification, manual of library classification. ये चार किताबें आपको अच्छी तरीके से याद रखना है आपको। तो पहला है ग्रामर ऑफ लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन हो या कैनन ऑफ लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन हो, ये दोनों किताबें पब्लिश हुई थी 1915 में, लेकिन इंट्रोडक्शन ध्यान रखना 1918 में आई थी और मैनुअल ऑफ लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन जो आई थी 1926 में। तो ये चार किताब है, इनमें से एक सवाल जरूर परीक्षा के अंदर पूछा जाता है। सर ऐप कहाँ से है? सर आप कहाँ से हो? मैं जोधपुर राजस्थान से हूँ। रूपाली जी पूछ रहे हैं कि आप कहाँ से? सर मैं जोधपुर राजस्थान से हूँ। बिल्कुल राघव जी गलत बता दिया आपने, 26 होगा यहाँ पर। राघव जी 26 होगा, 15 15 18 और 1926 होगा। Manual of library classification, manual of library classification 1926 होगा। बिल्कुल एक ही गुरुआ जी सही आंसर बताया आपने, ठीक है ना, ये चीज ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है identify the correct sequence of user task that are supported by the structure of FRBR। FRBR की संरचना द्वारा समर्थित उपयोगकर्ता कार्यों के लिए सही क्रम की पहचान कीजिए। तो ये FRBR जो है इसके अंदर कौन सा आएगा? एक मैंने ट्रिक भी बताई थी आपको, ये ट्रिक भी बताई थी मैंने, उस ट्रिक के हिसाब से ट्रिक, ट्रिक ये बताई थी फिसो, ये ट्रिक थी मैंने इस चीज को याद करने के लिए ये ट्रिक बताई थी फिसो, एफ आई एस ओ, इसके हिसाब से आप बता दीजिए जल्दी से। बिल्कुल अर्चना शर्मा जी ने कहा सही, बहुत दिन बाद दिखा सर। पवन कुमार जी कह रहे आपको देखते ही मोटिवेट आता है, बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद है आप सभी का। बिल्कुल एफ, एफ से क्या हो जाएगा फाइंड, आई, आई से क्या हो जाएगा आइडेंटिफाई, एस से क्या हो जाएगा सेलेक्ट, और ओ से क्या हो जाएगा ऑब्टेन। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑब्टेन हो जाएगा, ठीक है, ठीक है भाई, ऑब्टेन। और जो भी इस क्लास को देख रहे हैं, इस क्लास के माध्यम से मैं आपको यही कहना चाहता हूं कि बहुत जल्द आपको राजस्थान के अंदर वैकेंसी देखने को मिलेगी। आप सभी से निवेदन है, जो भी थर्ड ग्रेड सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, अभी से आप तैयारी करना शुरू कर दीजिए।
आप सोच रहे हैं कि मई में ऑनलाइन फार्म भरेंगे, बाद में हम तैयारी करेंगे, बाद में कुछ नहीं होगा। जो व्यक्ति अभी से तैयारी करेगा उसी का ही सिलेक्शन होगा, क्योंकि वैकेंसी आने के बाद आप कोर्स कब पूरा करोगे, रिवीजन कब करोगे, टेस्ट कब दोगे। तो वो विद्यार्थी जो किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है, मतलब इस बार बच्चे बच्चे इतने होशियार हो चुके हैं, मेरे पास फोन आते हैं, सर क्या करें, मैंने कहा अभी से तैयारी शुरू कर दो। मतलब वैकेंसी आने से पहले पहले कोर्स कंप्लीट, वैकेंसी आने के बाद आपको सिर्फ अपने नोट्स को रिवीजन करना है, ज्यादा से ज्यादा टेस्ट देना आपको, ठीक है। टेस्ट से ही आपको मोटिवेट होगा, ध्यान रखना आपको, ठीक है ना दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना। बाद में कुछ लोग सोचते हैं कि बाद में जब वैकेंसी आएगी तो जैसे मान लो मई के अंदर वैकेंसी आ गई, जून में आप क्या करोगे, आप जनरल पे फर्स्ट पेपर का कोर्स पूरा करोगे कि LIBRARY SCIENCE का पूरा करोगे? फिर लास्ट में टाइम पे कोर्स पूरा नहीं होता, सही ढंग से रिवीजन नहीं होता है, कंफ्यूजन हमेशा दिमाग में बैठा रहता है और लास्ट में फिर ऐसे रहता है, ठीक है ना। इसलिए सिलेबस वही रहेगा ना, बिल्कुल सिलेबस वही रहेगा आपको, बिल्कुल सिलेबस वही रहेगा, ठीक है ना भाई, ये चीज ध्यान रखना आपको। अगला क्वेश्चन है कैनन ऑफ करेंसी, ध्यान रखना canon of currency is the canon of, मुद्रा का जो कैनन है किसका कैनन है, ध्यान रखना भाई। जो है रंगनाथन के द्वारा टोटल तैयलीस उपसूत्र जो है, तैयलीस उपसूत्र दिए गए थे, किसके द्वारा भाई, बाय रंगनाथन, रंगनाथन के द्वारा तैयलीस उपसूत्र दिए गए थे। तैयलीस उपसूत्र के कार्य को तीन भागों में बांटा गया था। कितने भागों में बांटा गया था दोस्तों, तीन भागों में बांटा गया था। पहला था वर्बल, ठीक है ना भाई, वर्बल प्लेन, शाब्दिक धरातल हो गया। दूसरा हो गया आपके आइडिया प्लेन, ठीक है ना भाई, आइडिया प्लेन। और तीसरा हो गया नोटेशनल प्लेन, ठीक है भाई, नोटेशनल प्लेन। तो रंगनाथन के द्वारा तेईस उपसूत्र के कार्य को तीन भागों में बांटा था, वर्बल, आइडिया और ये। आइडिया में कितने थे, पंद्रह उपसूत्र थे। वर्बल में कितने थे, चार थे। तो नोटेशनल में कितने थे भाई, जल्दी से बताइए आप। सर काफी दिन से प्रिपरेशन चल रहा है, चल रहा हूँ, बहुत सफलता अभी सफलता नहीं मिल रही है। आप अभी से शुरू कर दीजिए, मैं फिर से बता रहा हूं मैं आपको। LIBRARY SCIENCE एक बहुत टेक्निकल सब्जेक्ट है दोस्तों। अगर आप दो महीने से पढ़ रहे हैं और बीच में दस दिन अगर आप शादी में चले गए या घूमने के लिए चले गए, आपको ऐसा लगेगा कि आप LIBRARY SCIENCE में आपको कुछ नहीं आता।
आपको कुछ नहीं आता ऐसा लगता है, ठीक है ना भाई, बिल्कुल। बाकी आप कितने बच्चे भाई, उन्नीस, तैयलीस उसमें कितने होंगे? बिल्कुल महेंद्र कुमार जी चौबीस बता रहे हैं, चार और पांच नौ, नौ और चार तेरह, हासिल की एक, एक और दो ये, तो ध्यान रखना नोटेशन प्लेन में चौबीस होंगे, कितने होंगे, चौबीस होंगे। तो ये कैनन ऑफ करेंसी किसमें आता है, तो ध्यान रखना है कैनन ऑफ करेंसी किसमें आएगा भाई, वर्बल प्लेन में आएगा, किसमें आएगा, वर्बल प्लेन में आता है। ऋतिक शर्मा जी कह रहे हैं सर, ऋतिका जी कह रहे हैं कि बहुत अच्छा पढ़ाते हो, थैंक यू वेरी मच, ठीक है ना भाई, ये चीज ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट है, गैप डिवाइस, बहुत इंपॉर्टेंट है। Gap device helps in making a classification scheme more to get. Gap युक्ति किसी वर्गीकरण योजना को अधिक प्राप्त करने में सहायता प्राप्त होती है भाई। तो ये कई बार सवाल आता है गैप डिवाइस का, तो ध्यान रखना है। आपने पढ़ा होगा हॉस्पिटलिटी इन एरे, पंक्ति में प्रतिबद्धता, हॉस्पिटलिटी इन एरे, ये कॉलम क्लासिफिकेशन में आता है, हॉस्पिटलिटी इन एरे, और दूसरा होता है हॉस्पिटलिटी इन चैन, ठीक है ना, उसके अंदर आता है गैप डिवाइस। तो गैप डिवाइस किसमें आएगा दोस्तों, तो ये ध्यान रखना हॉस्पिटेबल में आएगा गैप डिवाइस, क्या आएगा इसके अंदर आपको आएगा, ये ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अभी हमने नया अपडेटेड के, अभी हम नया अपडेटेड कोर्स शुरू कर दिया हमने, हर कंपटीशन का नया अपडेटेड, हर एक टॉपिक का वीडियो, टेस्ट सीरीज और पूरा नया अपडेटेड। ऐसा नहीं है पुराना भी पड़ा रहेगा, आप पुराने से और नए वाले से तुलना कर लीजिए, बहुत सारी नई चीजें आपको देखने को मिलेगी। और तीन तरह की टेस्ट, टेस्ट सीरीज दे रहे हैं। पहला टेस्ट सीरीज मिलेगी आपको टॉपिक वाइज, पहला टेस्ट सीरीज आपको टॉपिक वाइज मिलेगी, उसके बाद आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी पार्ट वाइज, क्या मिलेगी भाई, पार्ट वाइज, और तीसरी जो टेस्ट सीरीज मिलेगी आपको मेगा टेस्ट, क्या मिलेगा दोस्तों आपको, मेगा टेस्ट मिलेगा, क्या मिलेगा, mega test. Part J of triple C edition five deals with, triple C भाग जे का संबंध है, तो आपको बताया भाई ये classified catalogue code, triple C की फुल फॉर्म क्या होता है, classified catalogue code. Classified catalogue code में जो ये भारत का पहला सूचीकरण, ये कैटलॉगिंग कोड है, इसका पांचवा एडिशन कब आया था जल्दी से बताइए आप, इसका फिफ्थ एडिशन कब आया था? सर ऑफलाइन क्लास होती है कि ऋतु चौधरी? बिल्कुल ऑफलाइन क्लास आपको जो है जोधपुर में शुरू होगी, ध्यान रखना, बता देता हूं मैं आपको।
ठीक है ना भाई। ऑफलाइन क्लास एक अप्रैल से शुरू करेंगे अपन। ऑफलाइन क्लास जो है आपको जोधपुर में, ऑफलाइन क्लास जोधपुर में हम शुरू करने वाले हैं बहुत जल्द, ठीक है भाई। जोधपुर में शुरू करेंगे ऑफलाइन क्लास, ठीक है ना भाई, एक अप्रैल से, एक अप्रैल से हम जोधपुर में ऑफलाइन शुरू करेंगे। और ऑफलाइन शुरू के अधिक जानकारी के लिए eight nine four nine double nine two three six one इस पर आप बात कर सकते हैं। एक अप्रैल से जोधपुर में ऑफलाइन क्लास शुरू होगी, आपके ध्यान रखना, ठीक है। बताइए भाई, तो हाँ, बिल्कुल पांच एडिशन आया था, उन्नीस सौ चौसठ में आया था। जे के लिए क्या आएगा भाई, जल्दी से बताइए आप। जे के लिए अधिकतर लोग बता रहे हैं रेंडरिंग ऑफ नेम्स, ध्यान रखना क्या है दोस्तों, रेंडरिंग ऑफ नेम्स, ये जे के लिए आता है, ठीक है भाई। ऑफलाइन क्लास के लिए जोधपुर में हम शुरू करेंगे, एक अप्रैल से शुरू करेंगे, जिसका नोटिफिकेशन आपको, सर पंजाब में पोस्ट कब आएगी, अब पंजाब का इतना आइडिया नहीं है भाई, लेकिन मोहित जी जल्द अगर कोई सूचना मिलेगी जरूर आपको बताएंगे, ठीक है दोस्तों। Which sign is used in UDC to agglomerate non-consecutive, non-consecutive subject? UDC में गैर लगातार विषय को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गैर लगातार विषय को एकत्रित करने के लिए किस चिन्ह का उपयोग किया जाता है भाई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोस्तों। यूडीसी में गैर लगातार विषय को एकत्रित करने के लिए किस चिन्ह का उपयोग किया जाता है भाई, जल्दी से बताओ आप, जल्दी से बताइए आप सभी। यूडीसी में बहुत सारे चिन्ह है, अलग अलग चिन्हों का प्रयोग होता है, लेकिन ये नॉन कॉन्सिक्यूटिव के लिए कौन सा चिन्ह आता है? बिल्कुल बिल्कुल आप सभी ने सही बताया है, इसके लिए आता है प्लस। कौन सा चिन्ह आता है दोस्तों? प्लस का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है भाई? प्लस का प्रयोग। किरण जांगीर जी, संगीता शर्मा, जो भी विद्यार्थी सर यूपी में पोस्ट कब आएगी? यूपी में अभी थोड़े दिनों पहले किसी से बात की तो वो तो उन्होंने यही कहा है कि सर अगस्त सितंबर तक आ सकती है, ठीक है ना, ये चीज ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, in colon classification six edition enterizing common isolate, जिससे हम शॉर्टकट में आपको पता है कि आपने एक टॉपिक पढ़ा था या कॉलन क्लासिफिकेशन टॉपिक है कॉमन आइसोलेट। ये कॉमन आइसोलेट के दो भाग होते हैं, पहला होता है एसीआई, ठीक है, और दूसरा होता है पीसीआई। क्या होता है दोस्तों? पीसीआई होता है। क्या होता है? पीसीआई होता है। तो ये कह रहा है कि एसीआई की फुल फॉर्म होती है एंटराइजिंग कॉमन आइसोलेट में एम, एम किसके लिए आता है भाई, जल्दी से बताइए। इसमें बहुत सारे चिन्ह का प्रयोग होता है। एसीआई में एम किसके लिए आता है भाई, जल्दी से बताइए आप।
बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे किसके लिए? एम से याद रखना, मैंने कहा था एम पी याद रखना भाई, जब आता है एम, एम से एम पी, पी से क्या हो जाएगा? पीरियडिकल। तो जब भी ध्यान रखना वहां पर सवाल आ जाए भाई एम के लिए तो पीरियडिकल, और ये किसके लिए आता है भाई? इसके लिए कौन सा अक्षर आएगा? सीरियल के लिए कौन सा अक्षर आएगा? जल्दी से बताओ आप, जल्दी से बताइए भाई, सीरियल के लिए कौन सा आएगा? सर यूपी में 2015 में लास्ट वैकेंसी आई थी, बिल्कुल बिल्कुल। सीरियल के लिए क्या आएगा? एन, तो मैंने बताया था एन एस, एन एस याद रखना है। केस स्टडी के लिए क्या आएगा भाई, जल्दी से बताइए आप। केस स्टडी के लिए क्या कौन सा चिन्ह आएगा केस स्टडी के लिए? जल्दी से बताएं। रितु चौधरी, ए के गुरुआ जी, राजेश कुमार जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। केस स्टडी के लिए आएगा वाई सेवन। क्या आएगा दोस्तों? केस स्टडी के लिए क्या आएगा? वाई सेवन। और टेबल के लिए क्या आएगा बताइए जल्दी से। बिल्कुल शानदार जवाब अभिषेक जी सैनी, पूजा कश्यप जी, बिल्कुल बहुत अच्छा आंसर है। आप इस क्लास को एक और लाइक कीजिए भाई, इतने सारे बच्चे देख रहे हैं आप, 123 स्टूडेंट्स देख रहे हैं, इस क्लास को लाइक जरूर कीजिए आप सभी, ठीक है ना। इस क्लास को लाइक कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए, और इस क्लास को जो है ना सब ग्रुपों के अंदर शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी पता चले। बिल्कुल एक एक गुरुआ जी डी, टेबल के लिए क्या आएगा? डी, डी टी याद रखना, मैंने ऐसे याद किया था D T, M P, D T, N S, और ये, ये अलग है, ये आपके ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। एक ध्यान रखना डब्ल्यू बी, डब्ल्यू के साथ हमेशा क्या आएगा? Biography. W B, W B का मतलब होता है डब्ल्यू के साथ क्या आएगा? बायोग्राफी आएगा। क्या आएगा दोस्तों? बायोग्राफी, बायोग्राफी आएगा, ठीक है भाई, ये चीज ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट है। इस cutting a universe of entitled into the parts of coordinate, समकक्ष श्रेणी में विषय को बांटना कहलाता है, ध्यान रखना। समकक्ष श्रेणी में विषय को बांटना, विषय निर्माण विद्या पढ़ी होगी आपने, ठीक है दोस्तों। विषय निर्माण विद्या जिसे कहते हैं mode of formation of subject, विषय निर्माण की विद्या आपने पढ़ी है तो आपको पता है कि एस आर रंगनाथन के द्वारा 1950 में चार विषय निर्माण विधियों का जो है उसने शुरू किया था, ठीक है ना भाई। चार विषय निर्माण विधियां, D two L two, L two, L two से क्या हो जाएगा? एक तो विधि हो जाएगी लेमिनेशन, एक तो लेमिनेशन हो गया, दूसरे एल टू का मतलब क्या हो जाएगा? लूज असेंबल, स्थिर समुच्चय, ये दूसरी हो गई। और डी टू, डी टू में तीसरी हो गया आपके डिजेक्शन, कौन सा हो गया भाई आपके? डिजेक्शन, अनाच्छादन। और चौथे डी का मतलब होता है डेन्यूडेशन, विच्छेदन। क्या हो गया भाई? विच्छेदन हो गया। तो डेन्यूडेशन का मतलब हो गया अनाच्छादन, डिजेक्शन का मतलब होता है विच्छेदन। इसके क्या होगा देखिए, डॉक्टर एस आर रंगनाथन के द्वारा 1950 में चार विषय निर्माण विधियों का जो है लाए थे। याद रख लेना कौन से चार है, डी टू है, D two L two, L से लेमिनेशन, एल से लूज असेंबल, डी से डिजेक्शन और डेन्यूडेशन। तो ध्यान रखना इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से बताएं। ध्यान रखना मैंने बताया था कि विषय को समकक्ष श्रेणी में बांटना, तो समकक्ष श्रेणी में बांटने को ध्यान रखना है जब भी परिभाषा में आ जाए वहां पर कि भाई समकक्ष श्रेणी में विषय को बांटना, तो आंसर हो जाएगा आपका डिजेक्शन। क्या हो जाएगा दोस्तों? डिजेक्शन, जिसको हिंदी में कहते हैं अनाच्छादन। क्या कहते हैं दोस्तों? अनाच्छादन कहते हैं, डिजेक्शन कहते हैं। ठीक है, समकक्ष श्रेणी में बांटने को डिजेक्शन डिजेक्शन कहते हैं। लेकिन ध्यान रखना जब विषय को परत दर परत बांटा जाता है, लेयर बाय लेयर, परत दर परत बांटा जाता है, उसको हम कहते हैं डेन्यूडेशन। डेन्यूडेशन का मतलब क्या हो गया? विच्छेदन हो गया। क्या हो गया दोस्तों? विच्छेदन हो गया। ठीक है ना भाई। तो समकक्ष श्रेणी में बांटने को हमेशा डिजेक्शन कहेंगे। समकक्ष श्रेणी का मतलब होता है जैसे बायोलॉजी को, अब जैसे बायोलॉजी है, बायोलॉजी को हम किसमें बांटेंगे? बॉटनी, बॉटनी एंड जूलॉजी। तो बायोलॉजी को बॉटनी और जूलॉजी में बांट लिया, तो ये जो बाकी जो दो विषय हैं ये क्या है? बायोलॉजी के समकक्ष श्रेणी हो गए ना। तो ध्यान रखना जब विषय को समकक्ष श्रेणी में बांटने को हम क्या कहते हैं? डिजेक्शन कहते हैं। ठीक है ना। लेकिन जब परत दर परत बांटा जाता है विषय को, जैसे वर्ल्ड आ गया, वर्ल्ड के बाद क्या आ गया? सबसे पहले दुनिया, दुनिया के बाद दुनिया में क्या आ गया भाई? एशिया आ गया, एशिया महाद्वीप हो गया, महाद्वीप में भारत क्या हो गया? देश हो गया, राजस्थान क्या हो गया? राज्य हो गया। ठीक है ना भाई। जोधपुर क्या हो गया भाई? जिला हो गया। और जोधपुर के अंदर एक छोटा सा शहर है जिसका नाम है पिपाड़ शहर, पिपाड़ सिटी भी कहते हैं। ठीक है ना भाई। पिपाड़ सिटी मेरा जो ये जन्मभूमि है, ये जोधपुर से पैंसठ किलोमीटर दूर पे है, बर्थ प्लेस है ये मेरा, ये जन्मभूमि है। और जोधपुर सिटी जो है ये मेरा कर्म भूमि है। क्या है दोस्तों? कर्म भूमि है।
ठीक है ना भाई। तो पिपाड़ सिटी मेरा जन्मभूमि है और जोधपुर सिटी जो है ये मेरा कर्मभूमि है। ये जोधपुर सिटी से एक छोटा सा टाउन है पिपाड़ से, वहां पर है। तो ध्यान रखना परत दर परत बांटने को क्या कहते हैं दोस्तों, ये ध्यान रखना डेन्यूडेशन हो गया, ध्यान रखना। तो यहाँ पर हमने कहा था भाई समकक्ष श्रेणी में बांटना, तो समकक्ष श्रेणी में क्या कहते हैं, डिजेक्शन कहते हैं, विच्छेदन कहते हैं उसको, क्या कहते हैं, विच्छेदन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है सत्ताईसवां, अगला क्वेश्चन है सत्ताईसवां, देखिए, Who authored manual of library economy? जल्दी से बताइए आप, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने, सर आप बहुत अच्छी, आ, सर आप बहुत अच्छे पढ़ाते हैं, ऐसी मोटिवेट करते रहिए। दिलीप जी कह रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आप क्लास को जरूर लाइक कीजिए और मैसेज भी जरूर कीजिए, और इस क्लास को, क्योंकि मैराथन क्लास है, क्योंकि कल पूरा दिन बचा है लोगों के पास, आज की पूरी रात है, कल पूरा दिन है, परसों आपका सेट का एग्जाम है, इसलिए ये क्लास उन लोगों के लिए भी बहुत ज्यादा फायदेमंद रहेगी। ठीक है, बिल्कुल। मैनुअल ऑफ लाइब्रेरी इकोनॉमिक, ये किताब किसके द्वारा लिखी गई थी? ये किताब लिखी गई थी जे डी ब्राउन साहब के द्वारा। इस किताब को कब लिखा गया था भाई, कब लिखा गया था? 1903 में, ध्यान रखना। इस किताब को कब लिखा गया था? 1903 में लिखा गया था, ध्यान रखना। 1903, 1903 में इस किताब को लिखा गया था, जे डी ब्राउन साहब के द्वारा इस किताब को लिखी गई थी। जे डी ब्राउन साहब आपको पता है, जिन्होंने इंग्लैंड के अंदर सबसे पहले ओपन एक्सेस सिस्टम को शुरू किया था। ओपन एक्सेस सिस्टम जिसको हिंदी में कहते हैं दोस्तों मुक्त द्वार प्रणाली, क्या कहते हैं भाई, मुक्त द्वार प्रणाली की जो है शुरुआत किसने की थी? जे डी ब्राउन साहब ने की थी। किसके लिए? लंदन में फॉर ब्रिटिश लाइब्रेरी। तो ब्रिटिश लाइब्रेरी के लिए उन्होंने ओपन एक्सेस सिस्टम को क्या किया था भाई, शुरुआत की थी, लंदन में की थी सबसे पहले J D Brown. Sir, sir app पर पीडीएफ का प्रिंट आउट, बिल्कुल नवीन जी मैं आपसे कहना चाहता हूं पीडीएफ का प्रिंट आउट नहीं निकलेगा, आपको नोट्स तो बनाने ही होंगे बिल्कुल। आ, इस क्लास, इस, इस सवाल को भी मैं आपको हमेशा के लिए आज एक डाउट क्लियर करवा देता हूं कि हमारे ऐप के अंदर जो भी पीडीएफ है उसको ओपन कर सकते हो, उसका प्रिंट आउट नहीं निकाल सकते हो। देखिए प्रिंट आउट निकालने का मतलब ये होता है कि पूरे कोर्स की आत्मा लोगों तक पहुंचाना। अगर हम प्रिंट आउट का ऑप्शन देते हैं तो कोई भी उसको डाउनलोड करके ग्रुपों के अंदर डाल देगा, ठीक है ना भाई, ग्रुपों के अंदर डाल देगा।
बिल्कुल सर, आपकी वजह से मेरा लाइब्रेरियन हो गया सर सिलेक्शन, बहुत बहुत धन्यवाद। वो फिर ग्रुपों के अंदर डाल देगा तो पूरा कंटेंट अन्य लोगों के पास चला जाएगा, ठीक है ना भाई। सर मैं तो कल ट्रेन में रहूंगा, जयपुर सेंटर आया मेरा, बहुत बहुत बधाई हो। एक एक गुरुआ जी सभी को जो है Set Exam के लिए बहुत बहुत बधाई। मैं कह रहा हूं कि प्रिंट आउट निकालने से पढ़ाई नहीं होती। आप सोच रहे हैं कि मैं प्रिंट आउट निकाल दूं और हाईलाइटर फेर लूं, हाईलाइटर मैं नीचे नीचे चला लूं, हाईलाइटर से कभी भी ऐसा नहीं होगा, ध्यान रखना। आपको बिल्कुल प्रॉपर नोट्स बनाने होंगे, वो नोट्स आपको परीक्षा के अंदर काम आएगा, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई, ये चीज ध्यान रखना। ओपन एक्सेस सिस्टम जो ब्रिटिश लाइब्रेरी के लिए खोला गया था। जेटी ब्राउन साहब ने एक वर्गीकरण पद्धति की खोज की थी, वो खोज की थी सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन स्कीम। जल्दी से बताइए भाई, सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन स्कीम कब आया था? तो सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन स्कीम, ये वर्गीकरण पद्धति कब आई थी? 1906 में आई थी। कब आई थी भाई? 1906 में आई थी। पूजराज जी कह रहे प्रणाम सर, सर थर्ड ग्रेड का कोर्स में जीके चेंज होगा क्या? देखिए अभी जीके के बारे में कहना बहुत ज्यादा जल्दबाजी का होगा। अभी केवल मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की है, अभी एक कैबिनेट मीटिंग होगी, उसके अंदर बहुत सारी चीजें परिवर्तन हो गए, बहुत सारे गजट बनेगा। गजट जब वो गजट मार्केट के अंदर आएगा ना, उसके आधार पर ज्योग्राफी चेंज होगी। पूजराज जी कह रहे हैं मेरा सेंटर जोधपुर आया है। पूजराज जी परमा कह रहे हैं बिल्कुल, बहुत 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 बधाई हो। जोधपुर में कहाँ पर आया है ये भी बताइए, जल्दी से बताना आप, ठीक है ना भाई। बिल्कुल सब्जेक्ट क्लासिफिकेशन है। एक जेडी, जेडी ब्राउन साहब ने एक सिद्धांत दिया था। सिद्धांत का मतलब होता है एक थ्योरी दी थी। कौन सी थ्योरी दी थी भाई, जल्दी से बताया आप। जिस विद्यार्थी को ये पता चलेगा भाई कि जेडी ब्राउन साहब ने जो ये थ्योरी दी थी, ये थ्योरी किसके द्वारा, थ्योरी का नाम क्या, एक सिद्धांत दिया था। जेडी ब्राउन साहब का बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है। कौन सी थ्योरी, थ्योरी का नाम क्या था भाई, जल्दी से बताया आप। सर किसी का Tagore public library Pital factory centre में है क्या? क्या बात है मोहित कुमार जी, बिल्कुल वन प्लेस थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। ये कई बार परीक्षा के अंदर आता है कि भाई वन प्लेस थ्योरी जो है ये किसके द्वारा दी गई, ये दी गई थी जेडी ब्राउन साहब के द्वारा। तो जेडी ब्राउन साहब के द्वारा जो ये, ये थ्योरी दी गई थी। Prussian instruction are related to, ध्यान रखना प्रशियन इंस्ट्रक्शन किससे संबंधित है भाई, तो प्रशियन इंस्ट्रक्शन जो है किससे संबंधित है, जल्दी से बताइए आप, जल्दी से बताइए। प्रशियन इंस्ट्रक्शन जो है ये किससे संबंधित है, रूल्स फॉर मैनेजमेंट से है, क्लासिफिकेशन से है, किससे संबंधित है?
बिल्कुल ध्यान रखना, रूल्स फॉर कैटलॉगिंग, ये पर्सन इंस्ट्रक्शन जो है ये कैटलॉगिंग के नियमों से संबंधित है। किससे संबंधित है भाई? कैटलॉगिंग के नियमों से। अगला है which of the following sequence of the terms for indexing is recommended by E J Coates. E J Coates द्वारा अनुक्रमण के लिए निम्नलिखित में से कौन से शब्दों के क्रम की सिफारिश की गई है भाई? जल्दी से बताइए आप, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार यूजीसी नेट के अंदर सवाल आ गया है कि भाई ईजी कोट्स के द्वारा जो इंडेक्सिंग के लिए कुछ वर्ड जो है, ठीक है ना भाई, जयपुर में सभी का पीतल फैक्ट्री आया है, ये एक एक गुरुआ जी कह रहे हैं। जोधपुर में किसी का सेंटर कहां पर आया बताइए मुझे जल्दी से। जोधपुर के अंदर आपका सेंटर कहां पर आया है, कोई जोधपुर से तो बताइए। बिल्कुल ईजे कोट्स का जो है, बिल्कुल किरण जी जांगीड़ कह रहे हैं थिंग्स मटेरियल एक्शन, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है भाई। तो थिंग्स मटेरियल जो है एक्शन है, ये सीक्वेंस जो है शुरू किया गया था ईजे कोट्स के द्वारा। किसके द्वारा शुरू किया गया था भाई? ईजे कोट्स के द्वारा शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है भाई, who is called, who is called father of bibliography, ठीक है ना, ग्रंथ सूची का जनक किसे कहा जाता है भाई? जल्दी से बताइए आप, बिल्कुल जल्दी से बताइए आप। Who is called the father of bibliography, bibliography का फादर किसे कहा जाता है? मेरा सेंटर उदयपुर आया सर, बिल्कुल बहुत बहुत बधाई आपको। जल्दी से बताइए आप, बिब्लियोग्राफी पूछ रहा है यहाँ पर, क्या पूछ रहे हैं भाई? बिब्लियोग्राफी। तो बिब्लियोग्राफी में कौन किसे फादर कहा जाता है? देखिए कविता जी, ये किरण जी जांगीड़ साहब, मुझे पता था आप गलत गलत बोलोगे, तो इसमें कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है। सीधा सा जवाब है कोनार्ड गेस्नर। कौन है भाई? कोनार्ड गेस्नर को क्या कहा जाता है भाई? फादर ऑफ बिब्लियोग्राफी। क्या कहा जाता है भाई? फादर ऑफ बिब्लियोग्राफी कहा है। सर मुझे केवीएस इंटरव्यू के लिए सजेशन करेंगे? बिल्कुल, केवीएस इंटरव्यू के अलग से वीडियो बनाएंगे हम आपके लिए, एक एक चीज आपको जो है उसको समझाएंगे। एक बार फाइनल आंसर की आने दो और फाइनल रिजल्ट आने दो, ठीक है ना, उसके बाद ये पता चलेगा। तो ध्यान रखना है, बिब्लियोग्राफी के फादर किसे कहा जाता है? कोनार्ड गेस्नर को कहा जाता है। किसे कहा जाता है भाई? कोनार्ड गेस्नर को कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन है seminal mnemonics is found in. Seminal mnemonics पाया जाता है, सेमिनल नेमोनिक्स की स्थापना कब हुई थी? जल्दी से, सॉरी, सेमन, सेमिनल नेमोनिक्स जो है ये कौन सी क्लासिफिकेशन के अंदर पाया जाता है, जल्दी से बताइए आप। L C C, sorry L C C कर देना। सेट किसमें कम आता है, सेट किसमें काम आता है? SET Ritu Chaudhary ji, SET college librarian बनने के लिए काम आता है। सेट बन, सेट करने के लिए एमलिब होना बहुत ज्यादा जरूरी है। बिल्कुल एक एक गुरुआ जी ने कहा है कोलन क्लासिफिकेशन। तो एलसीसी जो है ये सीसी के अंदर आता है भाई, सेमिनल नेमोनिक्स। एलसीसी हो गया 1904, publish by library of Congress, publish by library of Congress हो जाएगा। बिब्लियोग्राफिक क्लासिफिकेशन हो गया 1935, publish by H E Bliss. किसके द्वारा भाई? एच ई ब्लिस के द्वारा। यूडीसी हो गया 1905, ठीक है, 1905, publish by Henry La Fontaine and Paul Otlet हो गया। सीसी हो गया 1933 और रंगानाथन के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? रंगानाथन के द्वारा। तो ध्यान दीजिए आप, बिल्कुल इसमें, इसमें ध्यान रखना सीएम हैंसन, दो व्यक्ति का नाम भी ध्यान रखना, सीएम हैंसन, ठीक है, सीएम हैंसन और चार्ल्स मार्टल भी थे। आ, बम बम कुमार जी, बम बम कुमार जी जो कह रहे हैं सर मेरा नाम लीजिए, बिल्कुल नाम लेंगे आपका, ठीक है ना भाई, ये ध्यान रखना। सर सेट में एक क्वेश्चन है, बिल्कुल ये जो मिलान करने वाले आते हैं सवाल अक्सर सेट में जो होता है ना, ये आपस में इस तरीके से मिलान करने वाले सवाल आते हैं। मिलान करने वाले मुझे लगता है कि 10 प्लस क्वेश्चन जरूर आएँगे, आपस में मिलान करना होता है, तो इसलिए आपको सब चीजें याद होगी ना तो ही मिलान कर पाओगे आप। मैच करने वाले सवाल सेट के अंदर कई बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, आपस में मैच करने वाले, इसलिए ध्यान रखना आपको, ठीक है। Citation indexing is the contribution of, citation indexing किसका योगदान है भाई? तो ध्यान रखना है साइटेशन इंडेक्सिंग किसका योगदान है, जल्दी से बताइए आप। साइटेशन इंडेक्सिंग जो है किसका योगदान है, साइटेशन इंडेक्सिंग। फिर उसके बाद अगला सवाल बनेगा सिस्टमेटिक इंडेक्सिंग, सिस्टमेटिक इंडेक्सिंग किसने शुरू किया था?
साइटेशन इंडेक्सिंग किसका योगदान है, जल्दी से बताइए आप। विकास जी कह रहे सर ये केवीएस में आया था सवाल। साइटेशन इंडेक्सिंग की जो है ये यूजिन गारफील्ड के द्वारा दिया गया है। तो साइटेशन इंडेक्सिंग तो यूजिन गारफील्ड है, सिस्टमेटिक इंडेक्सिंग किसके द्वारा दिया गया था, जल्दी से बताइए आप। सर अभी सेट का नोटिफिकेशन कहाँ कहाँ आया है अभी बताएंगे आपको। सर एक बार भी मेरा नाम नहीं लिया, बम बम कुमार जी, बिल्कुल बम बम कुमार जी नाम ले लिया मैंने आपका। बिल्कुल अभिषेक सैनी, जे केसनर, क्या बात है। तो ध्यान रखना है सिस्टम इंडेक्सिंग आ जाए तो ध्यान रखना है उसका सही आंसर होगा जे केसनर। तो इसको आपको अच्छी तरीके से दिमाग में फिट बैठा लेना। साइटेशन इंडेक्सिंग का योगदान किसका रहा था, तो साइटेशन इंडेक्सिंग का योगदान रहा था यूजिन गारफील्ड। लेकिन सवाल आ जाए भाई सिस्टमेटिक इंडेक्सिंग किसके द्वारा दिया गया था, सिस्टमेटिक इंडेक्सिंग दिया गया था जे केसनर साहब के द्वारा। किसके द्वारा भाई, जे केसनर साहब के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है भाई, who is credited for coining the term info cloud. ध्यान रखना है इन्फो क्लाउड शब्द गढ़ने का श्रेय किसे दिया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है। इन्फो क्लाउड जो है शब्द गढ़ने का श्रेय किसे दिया जाता है, इन्फो क्लाउड जो है शब्द गढ़ने का श्रेय किसे दिया जाता है, जल्दी से बताएं आप। बिल्कुल बिल्कुल कपिल मीना जी ने सही दिया है। इन्फो क्लाउड किसके द्वारा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नया है थोड़ा सा। बिल्कुल बिल्कुल अंजू कुमारी जी, अंजू कुमारी जी गलत बता दिया आपने, मुकेश कुमार जी ने सही बताया है। सर मेरे केवीएस में एक सौ सत्ताईस आया सर, रिजल्ट हो गया ना, रिजल्ट आ गया ना? नहीं रिजल्ट अभी कहाँ आया, अभी रिजल्ट आएगा इकतीस तारीख से पहले, ठीक है ना। इसका सही आंसर होगा थॉमस वैंडरवेल। क्या आंसर होगा भाई, थॉमस वैंडरवाल। ध्यान रखना थॉमस वैंडरवाल के द्वारा जो है इन्फो क्लाउड शब्द का प्रयोग सबसे पहले गढ़ा गया था, बताया गया था, ठीक है ना। एक एक गुरुआ जी टिम बर्नर्स नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये ये होगा, ध्यान रखना थॉमस वैंडरवाल होगा ये। इन्फो क्लाउड में ये होगा आंसर आपका। टिम बर्नर्स तो वो अलग हो गया, इसका ध्यान रखना।
According to Colon classification in facet formula O literature, आपको पता है मेन क्लास में ओ लिटरेचर आता है, P facet denotes to which time. Colon वर्गीकरण के अनुसार ओ साहित्य के मुख्य सूत्र में पी पहलू किस शब्द को दर्शाता है? आपको बताया था, मैंने लिखाया था, मैंने कहा ओ जो है ये आपके आता है लिटरेचर। ओ के लिए कौन सा मेन क्लास आता है? ओ मेन क्लास में क्या आता है भाई? साहित्य आता है। क्या आता है दोस्तों? साहित्य आता है। इसका जो ये फैसेट होता है, फैसेट का मतलब होता है पक्ष सूत्र, फैसेट फॉर्मूला। इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? फैसेट फॉर्मूला कहा जाता है। तो इसमें सवाल इन्होंने पूछा पी पर, पी पर क्या आएगा? पी टू पर, पी थ्री पर और पी फोर पर। जल्दी से बताए पी, पी पर क्या आएगा? तो ध्यान रखना पी पर क्या आता है दोस्तों? लैंग्वेज आता है। तो ध्यान रखना पी पर तो आएगा आपके लैंग्वेज। क्या आएगा दोस्तों? लैंग्वेज आएगा। पी पर आपके क्या आएगा? लैंग्वेज आएगा। क्या आएगा दोस्तों? लैंग्वेज। फिर उसके बाद क्या आएगा? पी के पी टू पे क्या आएगा? फॉर्म आएगा। क्या आएगा दोस्तों? फॉर्म आएगा पी टू पे। ठीक है ना भाई। पी थ्री पे क्या आएगा? पी थ्री पे आएगा आपके ऑथर। क्या आएगा? ऑथर। पी फोर पे क्या आएगा? पी फोर पर आएगा वर्क। क्या आएगा दोस्तों? वर्क आएगा। तो आपको इस तरीके से याद कर लेना पूरा अच्छी तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से। ये इस तरीके से सेट में एग्जाम हमेशा आता है। बिल्कुल सर, मेरे बयासी आ रहे हैं, अब पढ़ने का मन नहीं कर रहा है। सोनिका जी कह रहे हैं पढ़ना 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 तो रहेगा, वैकेंसी तो आती रहेगी ना। और आप पहले आप पहले एग्जाम में अगर आप हार मान लोगे तो फिर बाद में क्या करोगे आप? पढ़ना तो पड़ेगा। मैंने भी कितने बहुत सारे एग्जाम दिए थे, केवीएस रिटर्न निकाला, जोधपुर एम्स रिटर्न निकाला, अहमदाबाद हाईकोर्ट रिटर्न निकाला, ठीक है ना। उसके बाद और भी बहुत सारे छोटे मोटे एग्जाम दिए, ठीक है ना। उसके बाद जाके जो है देखिए आज जो है इतना स्ट्रगल किया है कि आप लोगों से जो है मुलाकात कर रहा हूँ मैं। तो कहीं ना कहीं जो है पिछला जो संघर्ष किया है, इसलिए अभी हार नहीं मानी है। आप अभी से वापस तैयारी में लग जाए, वैकेंसी हमेशा आती रहेगी। सर बिहार लाइब्रेरी क्लास का टाइम क्या है इसका भी बताएंगे आपको, ठीक है दोस्तों। तो आपका दो इन्होंने पी पूछा है तो पी में क्या आ जाएगा? आपके लैंग्वेज आ जाएगा। In Colon classification facet is the most elusive and difficult to identify. Colon वर्गीकरण में कौन सा पहलू सबसे मायावी और पहचानने में कठिन होता है, ध्यान रखना। तो उन्होंने फाइव फंडामेंटल बताए थे, P M E S T. इसमें से कौन सा जो है सबसे डिफिकल्ट होता है, सबसे पहचानने में कौन सा जो है डिफिकल्ट होता है, ठीक है भाई। पी से क्या हो जाएगा? पर्सनालिटी हो जाएगा।
एम से क्या हो जाएगा? मैटर हो जाएगा। ई से क्या हो जाएगा दोस्तों? एनर्जी हो जाएगा। एस से क्या हो जाएगा? स्पेस हो जाएगा। और टी से क्या हो जाएगा? टाइम हो जाएगा। तो पर्सनालिटी में क्या आ जाएगा? कोमा और सेमी कॉलन, कॉलन, डॉट और सिंगल इन्वर्टेड कोमा। तो कौन सा जो है इसमें से जिसे पहचानने में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी महसूस होती है, वो होती है पर्सनैलिटी। क्या होती है दोस्तों? पर्सनैलिटी। तो इसमें कई बार सवाल आता है कि भाई पर्सनैलिटी के लिए कौन सा चिन्ह आता है, तो पर्सनैलिटी के लिए चिन्ह आता है कोमा, ठीक है। मैटर के लिए कौन सा आता है? मैटर के लिए आता है सेमी कोलन। फिर एनर्जी के लिए क्या आता है? एनर्जी के लिए आता है कोलन। फिर स्पेस के लिए क्या आता है? स्पेस के लिए आता है डॉट। और टाइम के लिए क्या आता है? Single inverted comma. क्या आता है? सिंगल इन्वर्टेड कोमा आता है। ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, doctor S R Ranganathan did a comparative study of five cataloguing codes in the work of. Doctor S R Ranganathan ने पांच पर सूचीकरण कोडों का तुलनात्मक अध्ययन किया था। तुलनात्मक अध्ययन कहाँ, कौन सी किताब के अंदर किया था? जल्दी से बताइए आप। डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने जो है पांच परिसूचन, पांच परिसूत्र, परिसूचीकरण कोडों का तुलनात्मक अध्ययन अपनी कौन सी किताब के अंदर किया था? जल्दी से बताइए आप। सर आपकी मोटिवेट पीछे हटने नहीं देती है, बहुत पॉजिटिव आती है sir, thank you very much. ये तो जीवन का जो है, जो है यही तो लाइफ है। आज जैसे मैंने इतना स्ट्रगल करने के बाद जब मुझे जॉब लगी ना, खुशी तो हुई, लेकिन LIBRARY SCIENCE से बहुत सारी नई चीजें सीखी मैंने। और वो स्ट्रगल, वो मेरा जो स्ट्रगल है आज, आज पूरा जो आप सभी कश्मीर से कन्याकुमारी तक बच्चे जुड़े हुए हैं। और खुशी की बात यह है दोस्तों, आज, आज जो है हमने आठ महीने पहले ये हमने कोर्स शुरू किया था। आठ महीने पहले मैं यूट्यूब चैनल पर आया था अचानक। आज कश्मीर से कन्याकुमारी तक चालीस हजार, चालीस हजार बच्चों का जो है हमारा क्या हो चुका है भाई, चालीस हजार LIBRARY SCIENCE का जो परिवार है बन चुका है भाई। हमारा यूट्यूब चैनल पे चालीस हजार लोग सब्सक्राइब हो चुके हैं पिछले केवल आठ महीनों के अंदर। तो देखिए अभी आठ महीने के अंदर चालीस हजार होंगे और अगले दो तीन, दो अगले दो महीने में कोशिश रहेगी पचास हजार हम बिल्कुल जो हो जाएंगे। इस तरीके से अगर आपका जो प्रेम और स्नेह रहेगा, हम बहुत सारी नई चीजें, आज भी मैं दो घंटे पढ़ता रहता हूँ, कुछ नई चीजें अपडेट करता रहता हूँ मैं हमेशा, इसलिए नया कोर्स अपडेट किया मैंने, ठीक है ना, हमेशा नया कोर्स अपडेट किया ताकि एक भी सवाल आपको नहीं जाए।
जल्दी से बताइए भाई, छत्तीसवां क्वेश्चन जो है आपके कौन सी किताब के अंदर, तो ध्यान रखना है हेडिंग और कैनन्स, ध्यान रखना। ये सवाल कह रहा है कि डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने अपनी कौन सी किताब के अंदर एक तुलनात्मक अध्ययन किया था, इस किताब के अंदर किया था। और हेडिंग और कैनन ये किताब कब प्रकाशित हुई थी? 1955 में किताब ये प्रकाशित हुई थी। ये कह रहा है डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने पांच प्रसूचीकरण कोडों की तुलनात्मक अध्ययन कौन सी किताब में की थी? तो हेडिंग और कैनन किताब के अंदर की थी, ठीक है ना भाई, हेडिंग और कैनन किताब के अंदर की थी, ये जो है 1955 में, ध्यान रखना। ये कह रहा है तुलनात्मक अध्ययन की बात कर रहा है भाई, सवाल को थोड़ा ध्यान से पढ़िए आप सभी, ठीक है ना भाई। रितु चौधरी जी ने महाराणा लिखा आईलो गलत हो गया, एलो गलत हो गया, कोई बात नहीं, इसको सुधार दी, सुधार दीजिए। तुलनात्मक अध्ययन की बात कर रहे हैं इसलिए ध्यान रखना यहाँ पर सी ऑप्शन होगा। इस किताब को 1955 में लिखा गया था, ठीक है ना। आरती चौधरी जी कह रहे हैं वेरी गुड इवनिंग सर, बहुत लेट आए आप सभी, आज बहुत सारे बच्चे लेट जुड़ रहे हैं, अब धीरे धीरे जुड़ने शुरू हो गए, ठीक है ना भाई। अगला क्वेश्चन है what is the full form of LED in colon classification? Colon classification में एलईडी का पूर्ण रूप क्या है, जल्दी से बताइए आप। कोलन क्लासिफिकेशन में सर बिहार लाइब्रेरियन की क्लास का टाइम क्या है? बिहार का भी जल्द करवाएंगे आपको, बिल्कुल जल्द करवाएंगे। जल्दी से बताइए भाई, एलईडी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। एलईडी जो अपने घर में एलईडी लगाते हैं ना, और लाइट वाले एलईडी की बात नहीं कर रहे हैं। टारगेट ओनली लाइब्रेरी, नमस्कार सर, बिल्कुल नमस्कार, ठीक है ना भाई। एलईडी वो घर वाले नहीं है, ध्यान रखना, एलईडी ये LIBRARY SCIENCE में है। लेटेस्ट इफेक्टिव डिकेड, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूज होते हैं, तो इसमें ध्यान रखना ये नहीं होगा, ठीक है ना भाई, ये होगा। सीसी की कोलन क्लासिफिकेशन की बात करें और एलईडी की जो ये अवधि कई बार सवाल पूछा जाता है, और एलईडी की जो अवधि होती है वो होती है 20 वर्ष। क्या होती है दोस्तों? 20 वर्ष होती है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है cataloguing in publication programme was introduced by CIP कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया था? जल्दी से आंसर बताइए आप। सीआईपी जो कार्यक्रम है ये किसके द्वारा शुरू किया गया था, जल्दी से बताइए आप सभी। सर तेरे तेलंगाना लाइब्रेरी बुक्स बताए सर, तेलंगाना लाइब्रेरी बुक्स के बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है दोस्तों, लेकिन हमने शुरू कर दिया है तेलंगाना वाला भी कोर्स, ठीक है ना। उसके अंदर हम बिल्कुल अपडेटेड टेस्ट सीरीज भी सारी चीजें, बिल्कुल यूट्यूब पे भी बिहार लाइब्रेरियन का शुरू करेंगे। महाराष्ट्र लाइब्रेरियन की वैकेंसी की घोषणा की है, बट उसका सिलेबस हमें मालूम नहीं है। देखिए सेट का जो सिलेबस होता है वो नेट का बराबर ही होता है, ध्यान रखना। बिल्कुल सीआईपी, सीआईपी का जो है इंट्रोड्यूस किसके द्वारा किया गया? लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस के द्वारा। और कब किया गया था? उन्नीस सौ इकहत्तर में, ध्यान रखना। उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर सीआईपी प्रोग्राम लाया गया था। कब लाया था? उन्नीस सौ इकहत्तर के अंदर ये सीआईपी प्रोग्राम आया था। अगला क्वेश्चन है भाई thirty nine, according to S R Ranganathan the canon of four chains are. S R Ranganathan के अनुसार श्रृंखला के उपसूत्र कौन सा है भाई? कैनन ऑफ चेन में कौन सा आता है भाई? जल्दी से बताइए आप, बहुत इंपॉर्टेंट है। कैनन ऑफ चेन के अंदर मैंने बताया था आपको भाई, आइडिया प्लेन में, आइडिया प्लेन में भी चार भाग होते हैं। आइडिया प्लेन भी चार भाग होता है। पहला होता है करेक्टरिस्टिक, दूसरा होता है चेन, तीसरा होता है एरे और चौथा होता है फिलिग्री। इसमें सीधा पूछना है भाई चेन के अंदर कौन सा आता है, तो मैंने कहा था चेन बना दीजिए आप एमडी, एमडी याद रखा था मैंने कहा हमारे स्कूल के अंदर मिड डे मील भोजन आता है, तो एमडी, एम से क्या हो जाएगा, एमडी मैंने याद कराया था सूत्र, एम से मॉड्यूलेशन और डी से क्या हो जाएगा डिक्रीजिंग एक्सटेंशन। क्या हो जाएगा दोस्तों, डिक्रीजिंग एक्सटेंशन हो जाएगा आपके, ये चीज ध्यान रखना। तो ये डी ऑप्शन सही हो गया बिल्कुल। सर डीएसएसबी Librarian एग्जाम अप्रैल में होगा, नीरज जी कह रहे हैं डीएसएसबी Librarian एग्जाम जो है वो अप्रैल में होगा। अगला क्वेश्चन है सेलेक्ट द करेक्ट कॉम्बिनेशन, सही संयोजनों का चयन कीजिए भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ध्यान रखना। आपस में जो है सही कौन सा है भाई, जल्दी से बताइए आप। ये आता है भाई नेट सेट के अंदर इस प्रकार से एग्जाम आता है, जल्दी से बताइए। पहला है भाई एस, ये अपन इसको शॉर्ट में पढ़ते हैं एस एल एस एच, फिर उसके बाद पढ़ते हैं आर डी सी शॉर्टकट में। बताइए भाई कौन सा सही होगा, जल्दी से बताइए आप। रितिका जी कह रहे हैं ये सही होगा, ऑल सही होगा बिल्कुल। और बताइए बिल्कुल A B C D all are correct, इसको याद रख लेना, ध्यान रखना। सेयर्स लिस्ट जो है ये आया था 1923 से फर्स्ट एडिशन आया था। रूल्स फॉर लाइब्रेरी कैटलॉग अठारह सौ छिहत्तर में। और सबसे पुराना जो कोड है ये पेनेजी कोड है, ये कब आया था 1841 में। ए सी आर वन कब आया था उन्नीस सौ सड़सठ में। तो ये सारे राइट है, क्या है दोस्तों, ये सारे राइट है आपके, ध्यान रखना।
अगला क्वेश्चन है भाई, which of the following alphabetic notations, which of the following alphabetic notations are used for empty and emptying digit in colon classification? Colon classification में खाली खाली अंकों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा वर्णमाला संकेतन का उपयोग किया जाता है भाई? जल्दी से बताइए कौन सा वर्णमाला प्रयोग बताया था भाई? सर डीएसएसबी के लिए भी मैराथन क्लास बिल्कुल जल्द लाएंगे डीएसएसबी के लिए। बताइए भाई कौन सा जो है ये अल्फाबेटिक जो है ये हमेशा प्रयोग किया जाता है? बिल्कुल पहला ऑप्शन है U W Y, U W Y जो है इसका सही आंसर हो गया। बताइए जल्दी से भाई, सेलेक्ट the correct combination, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, इसमें करेक्ट कॉम्बिनेशन बताइए जल्दी से बताइए correct combination. Sir UGC NET का कट ऑफ बता दीजिए, कल बताएंगे आपको, थोड़ा पेपर को एनालिसिस करके कल बता देंगे। बिल्कुल इसके अंदर सर, सर ऑफलाइन क्लासेस कब शुरू होगी? तो दोस्तों ऑफलाइन क्लास जो है वो आपके एक अप्रैल से शुरू होगी, एक अप्रैल से। अधिक जानकारी के लिए eight nine four nine double nine two three six one पे कभी भी बात कर सकते हैं। बिल्कुल चारों सही होंगे इसके अंदर, ध्यान रखना। लॉ ऑफ पार्सिमोनी जो हमेशा ध्यान रखना ओवरऑल इकोनॉमी के लिए आता है। प्रिंसिपल ऑफ ऑस्मोसिस याद रख लेना इसको, ये रिक्लासिफिकेशन। और पेपरलेस सोसाइटी किसके द्वारा दिया गया? पेपरलेस सोसाइटी दिया गया था एफ डब्ल्यू लैंकेस्टर के द्वारा। अपूपा पैटर्न किसके लिए है? तो अपूपा पैटर्न ध्यान रखना क्लासिफिकेशन के लिए। ये चारों सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना इसको अच्छी तरीके से याद रखना। ओस्मोसिस, ओस्मोसिस से हो जाएगा रिक्लासिफिकेशन, ठीक है दोस्तों। Which among the following is almost faceted scheme of classification? निम्नलिखित में से कौन सा वर्गीकरण लगभग पक्षात्मक योजना है? पहलू नहीं है, लगभग पक्षात्मक पद्धति। बताइए जल्दी से, लगभग पक्षात्मक पद्धति कौन सा है? जल्दी से बताइए आप, जल्दी से बताइए आप, लगभग पक्षात्मक पद्धति कौन सी है? जल्दी से बताइए आप।
सर जो हमारे पुराने नोट्स बने हैं, आपने अभी कुछ न्यू और जोड़ दिया तो क्या करें? वो पुराने नोट्स बने हुए थे, कोई बात नहीं, वो रहने दो। कुछ नया, जैसे जो विद्यार्थी जो पुराने सिलेबस को लिख चुके हैं उन लोगों को मैं यही कहना चाहता हूं कि आप नया वाला सिलेबस एक बार पढ़ लीजिए, उसके अंदर बहुत सारी नई चीजें आई है और जो चीजें नई आपको लग रही हैं उस नई चीजों को भी आप अपने साथ ऐड कर दीजिए। देखिए सिलेबस को अपडेट करना बहुत ज्यादा जरूरी है और इस बार हम बाइलिंगुअल कर रहे हैं, हर टॉपिक के नीचे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दे रहे हैं ताकि स्टूडेंट, क्योंकि देखिए मुझे पता है कि इस LIBRARY SCIENCE के फील्ड के अंदर 90% डिस्टेंस एजुकेशन से बच्चे किए हुए, उनको पता ही नहीं चलता है कि भाई क्लासिफिकेशन में कौन कौन सी क्लासिफिकेशन पढ़े। तो अभी हमने हाल ही में ऐप के अंदर क्लासिफिकेशन शुरू किया तो 10 प्रकार की क्लासिफिकेशन स्कीम है, उनको पता चलना चाहिए ये 10 प्रकार की कौन कौन सी है, कैटलॉगिंग में क्या पढ़ना है, क्लास सीसी के अंदर भी क्या क्या नई चीजें आती है। इसलिए आपको ये ध्यान रखना है, आपको इन चीजों को विशेष रूप से ध्यान रखना, सारी चीजें पढ़े। इसलिए मैंने नया अपडेट किया। तो नया अपडेट का मतलब होता है कि आपको हर चीज के अंदर नई चीजें मिलेगी। इस बात बहुत ही ऑथेंटिक किताबों से मैटर उठाया है, ठीक है ना, ताकि आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं मिलेगी। तो लगभग पक्षात्मक में कौन सा है भाई? तो लगभग पक्षात्मक में कौन सा आएगा? यूडीसी आएगा। कौन सा आएगा दोस्तों? यूडीसी आएगा। अगला क्वेश्चन जो है, ये चीज ध्यान रखना, Who coined the word management theory jungle? Management theory jungle जो है ये किसने दिया था भाई? जल्दी से बताइए आप। यस सर, तभी समझने में टाइम लग गया है। बिल्कुल भाई, जिंदगी में एक चीज ध्यान रखना है आपको, लाइब्रेरियन बनने के लिए जिंदगी में सिर्फ एक बार ही नोट्स बनाने होते हैं। क्योंकि देखिए मैं भी आपको जो कंटेंट लिखाता हूं तो मेरे पास भी बहुत सारे अलग-अलग यूनिवर्सिटी की किताबें होती है, उन यूनिवर्सिटी की किताबों से मैं कंटेंट पढ़ता हूँ, फिर मुझे लगता है कि ये कंटेंट आप लोगों के लिए यूजफुल है, फिर हम प्रीवियस ईयर के पेपर को एनालिसिस करते हैं, फिर हम लगाते हैं दिमाग में कौन सा कंटेंट कहाँ से लेना है। फिर उसके बाद जो यूनिवर्सिटी की जो किताबें होती है, कुछ हिंदी मीडियम की होती है, कुछ इंग्लिश मीडियम की होती है। इंग्लिश मीडियम की जो किताबें होती है उनको हम हिंदी में ट्रांसलेट करवाते हैं, एक जो ट्रांसलेटर रखा गया है हिंदी में करवाते हैं और हिंदी मीडियम से इंग्लिश मीडियम में भी ट्रांसलेट करवाते हैं ताकि स्टूडेंट को आसानी से समझ पाए। और समय के हिसाब से हमेशा क्या होता है कि चीज़ें अपडेट होती रहनी चाहिए, तो जैसे जैसे चीज़ें अपडेट होगी तो नई चीज़ें आपको मिलेगी ताकि आने वाले, क्योंकि आजकल कंपटीशन एग्जाम में बहुत सारे मॉडरेट क्वेश्चंस आते हैं। तो ध्यान दीजिए भाई, आपको क्या आंसर है इसका, मैनेजमेंट थ्योरी जंगल, तो ये आपको हो जाएगा हेरोल्ड कुंटल्स, हेरोल्ड कुंटल्स के द्वारा ये दिया गया था।
Theory Z, a human resource management theory of motivation was proposed by. Theory Z प्रेरणा का एक मानव संसाधन प्रबंधन है, ये किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था भाई? थ्योरी जेड किसके द्वारा दी गई थी? प्रदीप कुमार जी कह रहे सर वैकेंसी कब आएगी कॉलेज वाली? कॉलेज वाली वैकेंसी मई जून तक आ जाएगी सर, मई जून तक आ जाएगी। सर राजस्थान हिस्ट्री का वीडियो कल से शुरू हो जाएगा आपके, जल्दी से बताइए आप। थ्योरी जेड, जेड थ्योरी किसने दी थी भाई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेड थ्योरी किसके द्वारा दी गई? तो ध्यान रखना है जेड थ्योरी दी गई है विलियम आउची। किसके द्वारा? विलियम आउची। और एक्स एंड वाई थ्योरी किसके द्वारा दी गई बताओ जल्दी से। एक्स वाई थ्योरी किसके द्वारा दी गई थी? ठीक है ना भाई, एक्स वाई थ्योरी किसके द्वारा दी गई जल्दी से बताओ आप। बिल्कुल सुमन जी ने कहा है सी ऑप्शन। जेड थ्योरी होगी, विलियम आउच हो गई। एक्स थ्योरी किसके द्वारा दी गई? एक्स वाई थ्योरी किसके द्वारा दी गई भाई? एक्स वाई थ्योरी गुजनेस, बिल्कुल एम सी मतलब Mac Douglas McGregor, Douglas McGregor के द्वारा दी गई थी, ध्यान रखना। तो एक्स वाई थ्योरी जो है डगलस मैकग्रेगर के द्वारा दी गई है, जिसमें एक्स जो होता है, एक्स जो होता है जो एम्प्लॉय होता है वहां का जो स्टाफ होता है उसके लेजीनेस को दर्शाता है। लेजीनेस का मतलब होता है आलसीपन, आलसीपन को दर्शाता है। एम्प्लॉय, एक एम्प्लॉय की लेजीनेस का जो सिंबल होता है एक्स, जबकि जो वाई होता है वो एक एम्प्लॉय के जो एम्प्लॉय को एक डिसिप्लिन दर्शाता है, अनुशासन में रहना, रहने का जो, जो काम होता है वो वाई कैटेगरी में आता है, और जो आलसी लोग होते हैं ना वो एक्स कैटेगरी के अंदर आते हैं। अगला क्वेश्चन है भाई, बिल्कुल बिल्कुल कविता गौड़ ने कहा एक्स नेगेटिव, क्या बात है, वही बात बता रहा था मैं। एक्स जो होता है लेजीनेस होता है, बिल्कुल ये नेगेटिव को दर्शाता है, और वाई हमेशा डिसिप्लिन, ये पॉजिटिव को दर्शाता है। बहुत अच्छा, क्या बात है। The book function of executive is written by, ये सारी चीजें जो है ना, ये एक्स वाई है, ये सारी चीजें हमने ऐप के अंदर पढ़ा दी है। अभी हाल ही में हमने केवीएस का सिलेबस पूरा करा, इसके अंदर पढ़ा दिए, लेकिन फिर भी मुझे अब वापस मैं इन चीजों को पढ़ रहा हूँ, अलग अलग किताबें यूनिवर्सिटी की पढ़ रहा हूँ, तो मेरे सामने बहुत सारी नई चीजें भी यार, मुझे भी नई चीजें सीखने को मिल रही है। तो उन चीजों को सीखते हुए मैं भी आपको पढ़ा रहा हूँ, ताकि आपको इधर देखो तैयारी सब, देखो मेरी बात सुनिए स्टूडेंट, देखो कंपटीशन की तैयारी सब लोग करते हैं, सिलेक्शन उन लोगों का ही होता है जो समय के हिसाब से पहले से तैयारी करना शुरू कर देता हूं। मैं मैं आपको बताना चाहता हूं, सबको पता है कि राजस्थान के अंदर वैकेंसी आएगी मई जून के अंदर, लेकिन अभी भी लोग क्या है कि इधर उधर भाग रहे हैं कि कौन सा व्यक्ति का कौन अच्छा ऑफर दे रहा है, कौन फीस कम रख रहा है, उसके हिसाब से कुछ लोग सोचते हैं कि हम किताबों से पढ़ेंगे, बहुत अच्छी बात है। कुछ लोग कह रहे हैं सेल्फ स्टडी से पढ़ेंगे, बिल्कुल आप कहीं से भी पढ़िए, I have no objection to it, लेकिन आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, आप कहीं और जगह से पढ़ रहे हैं, लेकिन आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस जो होता है ना, वो कहां से मिलेगा? वो मिलता है एक अच्छे टीचर के द्वारा, एक अच्छे ऐप के अंदर। मान लीजिए कल आपका जो आपने थ्योरी वगैरह पढ़ ली है, अब आपको लगता है कि मैं सिलेक्शन में हूं या नहीं हूं, क्योंकि आप अपने घर में एक कमरे के अंदर बैठे हो, आपको पता नहीं दुनिया की कितनी तैयारी है कि नहीं है। तो जब आप ऑल ओवर राजस्थान का जो एक टेस्ट होता है, all over India free test होता है, उस फ्री टेस्ट के अंदर अगर आपका अच्छा परफॉर्मेंस होता है, तब जाकर आपको लगता है कि हाँ बिल्कुल मेरा सिलेक्शन हो गया। बिल्कुल आप भी नोट्स बनाइए, अलग अलग किताबों से बनाइए, लेकिन आप अलग अलग किताबों से लेकर आप नोट्स बनाओगे ना, तब तक आपका टाइम चला जाएगा। लेकिन ऑनलाइन स्कूल इंडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से ये है कि भाई हम आपको एक ही जगह पर सारी चीजें उपलब्ध करा देते हैं, टेस्ट सीरीज भी, थ्योरी भी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी, सब कुछ, ताकि आपको सिर्फ आपका काम क्या है, रिवीजन और टेस्ट देना, रिवीजन और टेस्ट देना, ताकि बार बार पढ़ने से ये चीजें होती हैं। तो फंक्शन ऑफ एग्जीक्यूटिव जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई थी भाई, जल्दी से बताइए आप। फंक्शन ये किसके द्वारा लिखी गई थी? ये ध्यान रखना है, चेस्टर बर्नार्ड के द्वारा। सी ऑप्शन होगा। क्या होगा दोस्तों? सी ऑप्शन होगा, ठीक है ना भाई, सी ऑप्शन होगा। ये ध्यान, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये, इसके अंदर आपके क्या है भाई, सी ऑप्शन हो जाएगा। कपिल जी मेरा गलत बता दिया आपने, ठीक है ना। यहाँ पर पूछा है फंक्शन ऑफ एग्जीक्यूटिव बुक जो है। अगला क्वेश्चन है, who among the following is not related to human relation period. क्या बात है, सवाल कह रहा है निम्नलिखित में से कौन मानवीय संबंध काल ह्यूमन रिलेशन पीरियड से संबंधित नहीं है। इन्होंने क्या पूछा, इन चारों में से कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो ह्यूमन जो है रिलेशन पीरियड से संबंधित नहीं है। सर ये सर आप अब समझ आ गया है तो पढ़े पढ़ना इजी लग रहा है, बिल्कुल लग रहा है, बिल्कुल। चेस्टर बर्नार्ड तो सोशल सिस्टम स्कूल से हो गया, बिल्कुल।
कौन सा जो नहीं है भाई, सवाल पूछा है कौन सा नहीं है। बिल्कुल मोहित कुमार जी ने कहा है भाई सी हेनरी फ्योल। हेनरी फ्योल जो है ये ह्यूमन रिलेशन से नहीं है, ध्यान रखना। हेनरी फ्योल ह्यूमन रिलेशन से नहीं है, ध्यान, ये सही आंसर हो गया, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, who has written the book the practice of management? The practice of management ये किताब जो है, पुस्तक किसने लिखी थी भाई, जल्दी से बताइए आप। प्रैक्टिस ऑफ मैनेजमेंट ये किताब किसके द्वारा लिखी गई थी, जल्दी से आंसर बताइए आप। बहुत इंपॉर्टेंट किताब है the practice of management. The practice of management ये किताब किसके द्वारा लिखी गई थी, जल्दी से बताइए आप सभी। तो ध्यान रखना प्रैक्टिस ऑफ मैनेजमेंट तोहित इकबाल जी, बिल्कुल बहुत बहुत बधाई आपको, उन्होंने सही आंसर बताया पीटर ड्रकर के द्वारा। तो पीटर ड्रकर के द्वारा इस किताब को लिखा गया था, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रैक्टिस से पीटर याद रखना, ध्यान रखना, प्रैक्टिस से पीटर आपको याद रखना। बिल्कुल 1954, क्या बात है, उन्नीस सौ चौपन के अंदर, बहुत बात, क्या बात है, ठीक है। The method of estimating funds for libraries, पुस्तकालयों के लिए निधियों के आकलन की विधियां है भाई। कौन सी विधियां जो होती है ये एस्टिमेट फंड के लिए एस्टिमेट लगाने के लिए कौन सी विधियां होती है, जल्दी से बताइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी विधियां जो है लाइब्रेरी को एस्टिमेट फंड, लाइब्रेरी का जो एस्टिमेट फंड को कौन सी विधियों के द्वारा निकाला जाता है भाई? सर कॉलेज लाइब्रेरियन की वैकेंसी कब तक आएगी? मई जून तक आएगी। बिल्कुल भावना मौर्य ने कहा है ऑल the above, बिल्कुल। तो ध्यान रखना तीन प्रकार की विधियां होती है, पहला होता है पर कैपिटा, दूसरा होता है प्रोपोर्शनल मेथड और तीसरा होता है ये मेथड ऑफ डिटेल्स हो गया, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, Who is considered as the father of social system school of the thought? Social system school of the thought का जनक किसे कहा जाता है? Very important. Sir Haryana library city qualify from कब से स्टार्ट होगा लाइब्रेरी? हरियाणा का शुरू कर दिया हमने, हरियाणा का शुरू कर दिया हमने, उसके अंदर अभी रिकॉर्डेड क्लासेस डाल रहे हैं और अपडेटेड कोर्स डाल रहे हैं ताकि आप अच्छी तरीके से लिख सके, याद कर सके। बिल्कुल social system of thought very important question है भाई, सोशल सिस्टम ऑफ, ध्यान रखना चेस्टर आई बर्नार्ड, ध्यान रखना किसके द्वारा भाई? चेस्टर आई बर्नार्ड। तो ध्यान रखना चेस्टर आई बर्नार्ड को क्या कहा जाता है? Father of social system school of thought कहा जाता है।
तो जो विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, आप सभी को परसों जो Set Exam है उसकी बहुत बहुत आपको हार्दिक शुभकामनाएं। अच्छे तरीके से UGC NET SET sorry Rajasthan SET का पेपर देना आपको। अभी आधे आधे क्वेश्चन हुए, आधे अभी बाकी है, ठीक है ना। अभी अपने फिल्म का टीजर जारी हुआ है, अभी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आने वाले हैं आपके सामने। तो परसों आपका सुबह फर्स्ट शिफ्ट में है, टाइम पर पहुंचे, क्योंकि ध्यान रखना 10 बजे के बाद आपको एंट्री नहीं मिलेगी, ध्यान रखना। आपका एग्जाम है 11 से 2 बजे, 11 से 2 बजे 3 घंटे का एग्जाम है। दस बजकर एक मिनट के ऊपर आपको एंट्री नहीं मिलेगी, ध्यान रखना आपको। इसलिए टाइम पर 9 बजे ही पहुंच जाना आपको, ध्यान रखना, ठीक है ना। 10 एग्जाम आपका 11 बजे शुरू होगा, लेकिन इस बार सीसीटीवी कैमरे वगैरह की सुविधा की गई है, ठीक है ना भाई। सीसीटीवी कैमरे की सुविधा इस बार बहुत ही शानदार तरीके से पेपर होगा, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि भाई आपको टाइम पर ही पहुंचना है, क्योंकि आपको टाइम पर नौ साढ़े नौ बजे पहुंच जाना है, कि 10 बजे के बाद एंट्री नहीं होगी। इसलिए 10 बजे से पहले पहले आपको एंटर होना है और जो भी इंस्ट्रक्शन आपको दिए हुए हैं उन इंस्ट्रक्शन को अच्छी तरीके से आपको शुरू करना है। सर नेट की क्लास कब से शुरू करेंगे? अभी नेट की नहीं करा पाएंगे श्रुति जी, क्षमा चाहते इसके लिए, क्योंकि अभी हमारे पास राजस्थान, बिहार, तेलंगाना और हरियाणा वाला है, उनका सिलेबस हमें पूरा करवाना है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। आ जाइए शुरुआत करते आगे वाले जो क्वेश्चंस है, बिल्कुल एक और आप सभी लाइक कर दीजिए हमारी इस क्लास को। सुमन वर्मा जी कह रहे सर ऑफलाइन का क्या सेट ऑफलाइन है क्या सेट का? बिल्कुल ऑफलाइन ही रहेगा सेट का। भावना परियार कह रही है मेरा government senior secondary school CHB second second पुली आया है। बिल्कुल सबका वही आया है भावना जी, पूरे जोधपुर का वही सेंटर आया है सबका। बहुत बहुत बधाई हो आपको। ठीक सर यूजीसी नेट की भी प्रिपरेशन कराइए भावना मौर्य जी, अभी हम थोड़ा राजस्थान में बिजी हैं, इसलिए उनका कोर्स करवाना पहले बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यूजीसी नेट का जून के बाद शुरू करने का विचार करेंगे, ठीक है ना भाई। तो सीपीएम मेथड किसके द्वारा डेवलप किया गया था भाई, जल्दी से बताइए आप, ठीक है। महाराष्ट्र की भी शुरू कीजिए क्लासेस, बिल्कुल केली एंड वॉकर, ध्यान रखना केली एंड वॉकर। तो बताइए मुझे सीपीएम की फुल फॉर्म क्या है, जल्दी से बताइए आप। सी का मतलब क्या होता है, पी का मतलब क्या होता है, एम का मतलब क्या होता है, जल्दी से इसकी फुल फॉर्म बताइए आप। पूजराज जी कह रहे हैं मेरा भी वही है, पूरी पूरे जोधपुर का वही है भाई।
सीपीएम की फुल फॉर्म क्या होती है जल्दी से बताइए। सी का मतलब क्या हो जाएगा? क्रिटिकल। पी का मतलब क्या हो जाएगा? पाथ। और एम का मतलब क्या हो जाएगा? मेथड। क्या हो जाएगा? क्रिटिकल पाथ मेथड। और सीपीएम कब आया था? 1950 में। कब आया था दोस्तों? 1950 में आया था सीपीएम। कुमारी खुशबू जी कह रहे हैं कि सर आप यूजीसी की नेट तैयारी करवाते हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा हम जो है अभी राजस्थान में लगे हुए हैं, ये चीज आपको ध्यान रखना, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है Likert's name, very important. Likert name is associated with, Likert का नाम किससे जुड़ा हुआ है? कौन सी थ्योरी के साथ जो है लिंकर्ट का नाम जुड़ा हुआ है भाई, जल्दी से बताइए आप। लिंकर्ट का नाम जो है कौन सी थ्योरी के साथ जुड़ा हुआ है? आप सभी से निवेदन है कि इस क्लास को सभी ग्रुपों के अंदर शेयर कर दीजिए, ताकि कल बच्चे ट्रेन से जब अपने एग्जाम देने के लिए आएंगे तो आराम से इस क्लास का आनंद ले सके। इसलिए लास्ट में आपसे निवेदन है कि मैं आपके लिए प्रयास कर रहा हूं, ज्यादा से ज्यादा व्यूज आए तो मुझे मोटिवेट मिलता है, अच्छे कमेंट कीजिए ताकि मैं भी बहुत अच्छा आपको और चीजें पढ़ा सकूं। इसलिए लास्ट में आपको इस क्लास को अभी तुरंत प्रभाव से इस क्लास को सभी जो जिस टेलीग्राम या व्हाट्सएप पे जुड़े हुए उस, उस, उस इस क्लास को जरूर शेयर कर दीजिए आप। बिल्कुल लिकर्ट नामक व्यक्ति किससे जुड़ा हुआ है दोस्तों? बिल्कुल ध्यान रखना है C option, style of leadership, ध्यान रखना है किससे जुड़ा हुआ है भाई? स्टाइल ऑफ लीडरशिप से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन है the major contributor of the decision theory approach, decision theory approach, निर्णय सिद्धांत दृष्टिकोण का प्रमुख योगदान किसका है भाई? तो डिसीजन थ्योरी अप्रोच किसके द्वारा शुरू किया गया था, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल साहनी जी ने सही, बिल्कुल जल्दी से बताए सर लाइब्रेरियन थर्ड ग्रेड में इंडिया जी के कितने क्वेश्चन आएंगे? इंडिया के करीबन आएंगे पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इंडिया के अंदर पंद्रह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जल्दी से बताए भाई फिफ्टी थ्री इसका सही आंसर होगा, ध्यान रखना डिसीजन थ्योरी में, डिसीजन में ध्यान रखना है एच डी, डी से हो जाएगा हर्बर्ट सिमोन। क्या होगा दोस्तों? डी ऑप्शन सही होगा, हर्बर्ट सिमोन इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है path goal theory developed by Robert House is basically concerned with, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। ये पाथ गोल थ्योरी जो है जिसका विकास किसके द्वारा, रॉबर्ट हाउस के द्वारा पाथ लक्ष्य सिद्धांत मूल रूप से किया गया था। ये पाथ गोल थ्योरी किससे संबंधित है भाई, जल्दी से बताइए आप सभी।
पाथ गोल थ्योरी किससे संबंधित है? सबसे जल्दी से बताए। टॉइड, टॉइड इकबाल जी ने सबसे पहले आंसर दिया है। ये है लीडरशिप के द्वारा, सॉरी लीडरशिप से संबंधित है। किससे संबंधित है भाई? लीडरशिप से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है भाई कोटर्स एट स्टेप मॉडल, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। कोटर्स एट स्टेप मॉडल जो है, कोटर का जो आठ स्टेप मॉडल है, ये किससे संबंधित है भाई? ये व्यवसाय प्रबंध से है, ये परिवर्तन प्रबंध से है, कार्मिक प्रबंधन से है, पुस्तकालय प्रबंधन से है। जल्दी से बताएं आप, कोटर्स एट स्टेप मॉडल किससे संबंधित है? जल्दी से बताएं आप, कोटर्स एट स्टेप मॉडल किससे संबंधित है? बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, ये ध्यान रखना। इसमें बी ऑप्शन होगा चेंज मैनेजमेंट से। ये मैनेजमेंट का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और मैंने पढ़ाया था केवीएस के दौरान भी, ध्यान रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चेंज मैनेजमेंट से संबंधित है। किससे संबंधित है ये? चेंज मैनेजमेंट। पूर्णम पांडे जी आगे, बिल्कुल चेंज मैनेजमेंट, ठीक है ना। आगे कर्ट लेविन के तीन स्टेप जो है चेंज जो है कर्ट लेविन है, इनके भी तीन स्टेप है, वो किससे संबंधित है? चेंज मॉडल से है। वो तीन स्टेप कौन से हैं भाई, जल्दी से बताइए। सवाल आपके केवीएस के अंदर पूछा गया था और मैंने पढ़ाया भी था। कर्ट लेविन के तीन स्टेप है, ये चेंज मॉडल से संबंधित है। ये जो है तीन स्टेप कौन कौन से है भाई, जल्दी से बताइए। ये आपके केवीएस के अंदर आया था, ठीक है ना भाई, जल्दी से बताइए। हितेश कुमार जी कह रहे सर थर्ड ग्रेड कोर्स में ऑफर दीजिए। हितेश जी मैं समझ चाहता हूं कि सर ऑफर नहीं है, हमने बिल्कुल नॉर्मल फीस रखी है और सबसे कम फीस हमारी है, ध्यान रखना। हमने थर्ड ग्रेड सेकंड, देखो हम इसके अंदर क्या दे रहे हैं, सेकंड ग्रेड का भी और थर्ड ग्रेड का भी और संस्कृत विभाग, हम तीनों कोर्स दे रहे हैं इसके अंदर और एक साल की वैलिडिटी दे रहे हैं। कितने साल की? एक साल की वैलिडिटी दे रहे हैं। इसके अंदर हम जनरल पेपर दे रहे हैं, उसके साथ टेस्ट सीरीज फ्री दे रहे हैं, उसके अंदर हम जो सेकंड पेपर दे रहे हैं उसके साथ टेस्ट सीरीज, पुराने पेपर, मेगा टेस्ट, ये सारी चीजें दे रहे हैं ना, ये चीज ध्यान रखना। बिल्कुल अनफ्रीज, चेंज और रिफ्रीज होगा, ये ऑप्शन होगा बिल्कुल। अगला है भाई A D K R change management model was developed by, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। A D K R change management model जो है ये किसके द्वारा विकसित किया गया था भाई? ऐसे ही सवाल, इसलिए मैंने इन सवालों को सेलेक्ट किया था। ऐसे ही सवाल जो है सर लाइब्रेरी थर्ड ग्रेड में पॉलिटिकल साइंस है क्या? मुझे नहीं लगता है पी के ढाके साहब जी पॉलिटिकल साइंस इतना सवाल पूछा जाता है, ठीक है सर।
रितेश कुमार जी, ये सबसे सबसे कम फीस हम लेते हैं। आपको एक एक टॉपिक की टेस्ट सीरीज, हिस्ट्री का अलग टीचर है हमारे यहाँ, ज्योग्राफी का अलग टीचर है, टेस्ट सीरीज है। हम आपको एग्जाम से पहले 50 मेगा टेस्ट तो हम जनरल पेपर के देंगे और 50 मेगा टेस्ट देंगे हम LIBRARY SCIENCE के एग्जाम से पहले, ताकि क्या है कि आपकी जो तैयारी है आप उसको पहचान सके। ए डी के आर ये किसके द्वारा शुरू किया गया था भाई, जल्दी से बताओ। बिल्कुल जैप हायट के द्वारा। ये जो मॉडल है ये भी चेंज चेंज मैनेजमेंट से है, ये ध्यान रखना है। सी ऑप्शन होगा, किसके द्वारा होगा भाई, सी ऑप्शन होगा। बिल्कुल साहनी सिंह जी ने सही कहा है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है भाई, in SWOT analysis S W O T, S W O T का स्टैंडर्ड स्टैंड फॉर, मतलब इसकी फुल फॉर्म क्या है भाई, एस डब्ल्यू ओ टी की फुल फॉर्म क्या है, जल्दी से बताएं आप सभी। एस डब्ल्यू ओ टी की फुल फॉर्म क्या है, जल्दी से बताएं आप सभी। सर लगभग कितने आवेदन प्राप्त हुए, कुछ आइडिया? बिल्कुल अभी कोई आइडिया नहीं मिला है। टारगेट जी कह रहे हैं कि सर कितना आवेदन प्राप्त हुआ, अभी वो हमें कुछ आइडिया नहीं मिला है, ठीक है ना। बिल्कुल एस का मतलब हो गया स्ट्रेंथ हो गया, डब्ल्यू का मतलब हो गया वीकनेस, ओ से अपॉर्चुनिटी और टी से क्या हो जाएगा थ्रेट हो गया। क्या हो गया दोस्तों, थ्रेट हो गया। ये कह रहा है सेलेक्ट द करेक्ट कॉम्बिनेशन, बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है भाई, जल्दी से बताए भाई। इसका आपस में मैच कीजिए। स्वॉट एनालिसिस किस किसने दिया था, पोस्ट कॉर्प किसके द्वारा, पीबीएस हो गया, J J B Z zero based budgeting हो गया, ये किसके द्वारा दिया गया था, जल्दी से बताएं आप सभी। ऑल, बिल्कुल ऑल हो जाएगा। देखिए ये ध्यान रखना है, स्वॉट एनालिसिस किसके द्वारा, ये ध्यान रखना ये सही है, पोस्ट कॉर्प लुतिक के द्वारा, पीबीएस रॉबर्ट एस मैक्सिन नमारा और जेबीएफ, ये चारों सही है, ध्यान रखना ये सेम है, ठीक है ना भाई। तो ये सही हो जाएगा, A B C D R correct हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपके ध्यान रखना डी ऑप्शन होगा, क्या होगा इसमें, D, A B C D R, ये चारों करेक्ट हो जाएंगे आपके। अगला है the concept of micro photography, the concept of micro photography को डेवलप किया गया था, किसके द्वारा डेवलप किया गया था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, जल्दी से बताइए आप। The concept of micro photography किसके द्वारा शुरू किया गया?
सर मेरे डीएलएस प्लस ग्रेजुएशन की है, मुझे इसके आगे कौन सा कोर्स करूँ ताकि सेट, जब आप पहले बीएलएस कीजिए, सेट एग्जाम के लिए बीएलएस कीजिए, बीएलएस के बाद एमएलएस होगा, उसके बाद जो है नेट सेट दे सकते हैं। बिल्कुल जॉन बेंजामिन डांसर होगा। क्या होगा दोस्तों? जॉन बेंजामिन डांसर होगा। ठीक है, आगे देखिए अगला सवाल, जीओसी स्टैंड फॉर, जीओसी का अर्थ है सर सेट पेपर में उसे सभी सब्जेक्ट के अंदर क्लियर करना जरूरी है क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, सभी सब्जेक्ट क्लियर करना जरूरी नहीं है। जीओसी का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? जीओसी का फुल फॉर्म क्या है, जल्दी से बताइए आप सभी। बिल्कुल सी ऑप्शन है आपके, गुड ऑफिस कमिटी। क्या हो जाएगा? गुड ऑफिस कमिटी हो जाएगा। बिल्कुल कार्डेक्स इज यूज्ड, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट, इसमें बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूज भी होते हैं। कार्डेक्स का प्रयोग LIBRARY SCIENCE में, मैनेजमेंट में किया जाता है, लेकिन इसका प्रयोग किस लिए होता है? कार्डेक्स का प्रयोग किसके लिए होता है, जल्दी से बताइए आप। कार्डेक्स का प्रयोग किस लिए किया जाता है, जल्दी से बताइए। आप इस क्लास को सभी ग्रुपों के अंदर जरूर शेयर कीजिएगा ताकि अन्य लोगों को भी पता चले। जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल, अरे एक ही गुरुआ जी कंफ्यूज हो गए थे, मुझे पता था, मुझे पता था आप लोग इसमें कंफ्यूज होंगे। ये सही होगा, मेंटेनेंस ऑफ पीरियोडिकल्स होगा, ध्यान रखना। मुझे पता था आप लोग इन दोनों में कंफ्यूज होंगे, ये ध्यान रखना, मेंटेनेंस ऑफ पीरियोडिकल। एक एक गुरुआ जी बिल्कुल मेंटेनेंस ऑफ पीरियोडिकल होगा, ध्यान रखना, ये नहीं होगा पैम्पलेट कभी नहीं होगा, ध्यान रखना। मुझे पता था, इसलिए आप लोग इसमें कंफ्यूज होंगे, बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो रहे हो आप, ठीक है ना भाई। अगला क्वेश्चन है, who among the following have not contributed in the theory of book selection. निम्नलिखित में से किसने पुस्तक चयन के सिद्धांत में योगदान नहीं दिया है? निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने जो है बुक सिलेक्शन में सिद्धांत नहीं दिया है? ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिसने पुस्तक चयन का सिद्धांत, ध्यान दीजिए इधर, ठीक है ना भाई, सुनिए इधर, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति है कि जिसने पुस्तक चयन का सिद्धांत नहीं दिया है? भाई रंगनाथन ने दिया था, मैक कॉल्विन ने दिया था 1925 में दिया था, डिमांड थ्योरी दी थी, डूरी ने दिया था, कौन सा नहीं दिया था भाई? W C B Sanders. Doctor S R Ranganathan ने ये सिद्धांत नहीं दिया था। कि कौन सा ये सिद्धांत डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने नहीं दिया था। अगला क्वेश्चन है, demand theory of book selection was propounded by. Book selection की जो डिमांड थ्योरी का प्रतिपादन है ये किसके द्वारा दिया गया था भाई? जल्दी से बताएं आप सभी।
बिल्कुल मोहित कुमार जी ने कहा बिल्कुल। डिमांड थ्योरी किसके द्वारा दी गई है भाई? तो डिमांड थ्योरी किसके द्वारा दी गई है? एल आर मैक कॉल्विन के द्वारा। तो मैक कॉल्विन के द्वारा दी गई थी 1925 में। कि कब दी थी? 1925 में दी गई थी। कब दी गई थी? 1925 में, ध्यान रखना। और दूरी वाला सिद्धांत जो दिया गया था 1930 में, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। Library book selection by S R Ranganathan first published in. S R Ranganathan के द्वारा पुस्तक, पुस्तकालय पुस्तक चयन पहली बार कब प्रकाशित हुई थी? ये किताब है रंगनाथन के द्वारा कि भाई लाइब्रेरी बुक सिलेक्शन है, ये किताब पहली बार किसके द्वारा प्रकाशित की गई थी? जल्दी से बताइए आप, ये पहली बार जो है किसके द्वारा प्रकाशित की गई थी? जल्दी से बताइए आप सभी। रंगनाथन के द्वारा कब प्रकाशित की गई? सॉरी, बिल्कुल उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में। अगला है भाई the concept of information feedback. क्या बात, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। The concept of information feedback is founded in, ठीक है ना भाई, सूचना प्रतिक्रिया की अवधारणा में पाई जाती है। तो ये इंफॉर्मेशन फीडबैक है, ये कॉन्सेप्ट किसमें पाया जाता है भाई? जल्दी से बताइए, जल्दी से आंसर दीजिए। कॉन्सेप्ट ऑफ जो ये इंफॉर्मेशन फीडबैक, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। बिल्कुल सिस्टम अप्रोच में ध्यान रखना, सी ऑप्शन होगा। किसमें होगा दोस्तों? सी ऑप्शन हो जाएगा आपके, सिस्टम अप्रोच हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? सिस्टम अप्रोच में। ये जॉब एनालिसिस नहीं होगा। एक एक गुरुआ जी क्या कर रहे हो यार, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। इंफॉर्मेशन फीडबैक जो है ये आपके सिस्टम अप्रोच, अप्रोच में होगा। किसमें होगा? सिस्टम अप्रोच में होगा। क्या बात है। आईएसओ टी आर ग्यारह दो सौ उन्नीस दो हजार बारह इज रिलेटेड टू, ध्यान रखना आईएसओ टी आर ये किससे संबंधित है? जल्दी से बताइए किससे संबंधित है, जल्दी से बताइए। बिल्कुल ये आपको ध्यान रखना है, लाइब्रेरी बिल्डिंग से संबंधित है। किससे संबंधित है भाई? लाइब्रेरी बिल्डिंग से संबंधित है। सेलेक्ट द करेक्ट कॉम्बिनेशन, सभी को मैच कीजिए भाई।
जल्दी से करेक्ट कीजिए, जल्दी से। बिल्कुल A B C D R correct हो जाएगा। Sorry A B C D R correct है, सारे करेक्ट सही है, ध्यान रखना। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल। देखिए इसको याद कर लेना, देखो मैंने कैसे याद किया, थ्योरी ऑफ ब्यूरोक्रेसी, तो ब्यूरो से वेबर याद रखना, ब्यूरो से वेबर, ठीक है ना। बी से मैंने याद किया था, ब्यूरोक्रेसी आते ही वेबर, वेबर की जगह वेबर हो जाएगा, ठीक है। ह्यूमन रिलेशन, ह्यूमन, मन से, मन से मेयो, मन से क्या हो जाएगा? मेयो, याद रखना, हिल्टन मेयो। और साइंटिफिक मैनेजमेंट ये तो पता ही है, टेलर है। और administrative management H H Fayol है, हेनरी फेयोल है। तो ध्यान रखना जब सवाल में आ जाए ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी से बेबर, वेबर हो जाएगा। और ह्यूमन मन से मेयो, एल्टन मेयो हो जाएगा। और साइंटिफिक मैनेजमेंट तो ही है एफ डब्ल्यू टेलर। और एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट क्या हो गया? हेनरी फ्योल हो जाएगा, ठीक है ना भाई। बिल्कुल इस तरीके से थोड़ा आप है ना इस तरीके से मैच करोगे तो जीत हो जाएगी आपकी, ठीक है ना भाई। ये बताइए आप मैच कीजिए, एमबीओ, पेस्ट, सीपीएम और स्वेट, जल्दी से बताइए आप सभी। इस तरीके से सवाल आएंगे भाई आपके, दस सवाल ऐसे आएंगे जो आपके आपस में मिलान करना होता है, ध्यान रखना, ठीक है ना भाई, ये ध्यान रखना। मोहिनी जी कह रहे केवीएस में आया था, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। कविता जी केवीएस में, बिल्कुल इसमें भी क्या होगा भाई, ऑल होगा। तो एक चीज याद रखना, एमबीओ किसके द्वारा है भाई? पीटर ड्रकर, पीएसटी फ्रांसिस हो गया, सीपीएम केली एंड वॉकर सही है, और स्वेट अभी हमने पढ़ा था। तो इनको अच्छी तरीके से इनके साथ याद कर लेना आप, अच्छी तरीके से याद कर लेना। अगला क्वेश्चन है select the correct combination of, जल्दी से बताइए आप। इसमें भी क्या होगा भाई, A B C D R correct हो जाएगा। देखो इसमें याद करने का तरीका, विनीति रशिया, ठीक है ना भाई, विनीति जो है ये विनीति किससे है भाई, रशिया से है, ध्यान रखना। एक तो ये याद कर लेना। एक अपन यूनेस्को में पढ़ते हैं इंडेक्स ट्रांसलेशनम, तो ये इंडेक्स ट्रांसलेशनम कहाँ से है, यूनेस्को से है। और करंट बायोग्राफी कहाँ से है भाई, करंट बायोग्राफी यूएसए से है। और लाइब्रेरी ट्रेंड इसको याद कर लेना यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉय से, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे कम से कम आपके दस सवाल मिलान वाले आएंगे, मैचिंग वाले आएंगे, इसलिए आपको अच्छी तरीके से ध्यान में रखना है, ठीक है दोस्तों। अगला है भाई Fodor's guide to India. Fodor's guide to India क्या है, फोडर्स गाइड टू इंडिया क्या है, जल्दी से बताइए आप।
Fodor's guide to India क्या है भाई, जल्दी से बताइए आप, जल्दी से बताइए। ध्यान दीजिए, फोडर्स गाइड टू है, ये ट्रेवल गाइड है। क्या है भाई? ये ट्रेवल गाइड है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, Encyclopedia Americana is now published by, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंसाइक्लोपीडिया अमेरिकाना अब, ध्यान रखना, सवाल पूछा अब किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है भाई? इंसाइक्लोपीडिया अमेरिकाना अब किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है, बताइए जल्दी से बताइए आप। एक एक गुरुआ जी जल्दी से आंसर दीजिए, एक एक गुरुआ जी जल्दी से आंसर दीजिए आप सभी। रमेश डांगी जी कह रहे सी, गलत बता दिया आपने। इंसाइक्लोपीडिया अब, अब किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है भाई? क्या बात है, टोई डिकवाल जी ने सही आंसर दिया। स्कॉलास्टिक, ध्यान रखना, अब किसके द्वारा है भाई? स्कॉलास्टिक के द्वारा जो है, स्कॉलास्टिक के द्वारा जो है अब वर्तमान में इसको दिया जाता है भाई। अगला क्वेश्चन है books in print. Books in print जिसको हिंदी में कहते हैं छपी हुई पुस्तकें क्या है, कौन सा बिब्लियोग्राफी आता है भाई? बुक्स इन प्रिंट जो है किस प्रकार की बिब्लियोग्राफी है, जल्दी से आंसर बताइए। बुक्स इन प्रिंट क्या है? ये नेशनल बिब्लियोग्राफी है, ट्रेड बिब्लियोग्राफी है, सब्जेक्ट बिब्लियोग्राफी है या रेट्रोस्पेक्टिव बिब्लियोग्राफी है? जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल ध्यान रखना है, बुक्स इन प्रिंट जो है ये ट्रेड बिब्लियोग्राफी होती है। क्या होती है दोस्तों? ट्रेड बिब्लियोग्राफी होती है। अगला क्वेश्चन है भाई, ये बताइए आप, arrange the following according to the year of the first publication. इसका आंसर कौन बताएगा भाई? जल्दी से आंसर बताइए आप, इसका आंसर बताइए आप। इतने दिन तो सामने सारे आंसर थे, अब आंसर निकाल कर बताइए जल्दी से। बाकी जो सवाल थे वो आपके सही थे, लेकिन अब इसका आंसर सही निकाल के बताइए आप। एक एक का ईयर लिखकर बताइए जल्दी से, मुझे एक एक का ईयर लिख के बताइए। अलका भाटी जी बी बता रहे हैं, मोहित कुमार जी डी, बिल्कुल अच्छा अच्छा, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। देखिए बी एन बी हो गया 1950, ये हो गया ट्रिपल सी हो गया उन्नीस सौ चौंतीस, ये हो गया उन्नीस सौ तैतीस, ये हो गया अठारह सौ सत्रह सौ क्या है इन साइड सत्रह सौ अड़सठ। तो पहले हो जाएगा डी सत्रह सौ अड़सठ हो गया, उसके बाद हो गया आपके उन्नीस सौ तैतीस सी हो गया, फिर उन्नीस सौ चौंतीस हो गया, फिर उन्नीस सौ पचास हो गया। तो आपका सही आंसर होगा आपके डी। क्या हो गया भाई? डी होगा। सत्रह सौ अड़सठ कर देना है, अड़सठ, ठीक है ना, डी ऑप्शन सही होगा, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शानदार जवाब आपका, ठीक है। आगे India office record and private papers related to, India office records और प्राइवेट पेपर्स का संबंध है, किससे संबंध है भाई जल्दी से बताइए। India office records and private papers related to किससे संबंधित है भाई जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। इंडिया ऑफिस रिकॉर्ड और प्राइवेट पेपर किससे संबंधित है? बिल्कुल निर्मला गौड़, बिल्कुल ब्रिटिश लाइब्रेरी से संबंधित है। किससे संबंधित है भाई? ब्रिटिश लाइब्रेरी से संबंधित है। Who is the author of trade de documentation? ध्यान रखना, ट्रेड डी डॉक्यूमेंटेशन के लेखक कौन है? ट्राइट, सॉरी, ट्राइट डी डॉक्यूमेंटेशन के लेखक कौन है भाई जल्दी से बताइए आप। ट्रेड डी डॉक्यूमेंटेशन के लेखक कौन है जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल निर्मला जी गौड़ ने कहा है पॉल ऑटलेट, क्या बात है, बिल्कुल क्या है भाई, पॉल ऑटलेट है। यस, अगला क्वेश्चन है सेलेक्ट द करेक्ट कॉम्बिनेशन, आपस में सही बताइए भाई जल्दी से, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ट्रेड, ट्राइट डी डॉक्यूमेंटेशन तो पॉल ऑटनेट हो गया, और खाली डॉक्यूमेंटेशन आ गया ना, तो खाली डॉक्यूमेंटेशन में कौन होगा? एस सी ब्रेडफोर्ड होगा। क्या होगा? S C Bradford. देखिए ये सेम इंफॉर्मेशन सीकिंग ये हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट। द थर्ड वेव किताब किसके द्वारा लिखी गई? एल्फिन टैफलर के द्वारा। Derek Seller prize little science big science ये दिया गया था। देखिए डॉक्यूमेंटेशन आ जाए तो ध्यान रखना एस सी ब्रेडफोर्ड होगा, लेकिन वहां पर ट्राइट डी डॉक्यूमेंटेशन आ जाए तो क्या हो जाएगा? पॉल ऑटलेट होगा। इसलिए आपको किसी प्रकार का कंफ्यूज नहीं होना है, ये चीज ध्यान रखना।
अगला है international standard name identifier I S N I I S N I international standard name identifier consist of, तो ध्यान रखना है आई एस एन आई, इसके अंदर कितने डिजिट शामिल होते हैं? I S N I international standard name identify, इसके अंदर कितने शामिल होते हैं भाई, जल्दी से बताइए आप। और I S B N में कितने डिजिट होते हैं? I S B N में और I S S N में कितने डिजिट होते हैं, जल्दी से बताइए भाई। तो ये ध्यान रखना I S N I में 16 डिजिट होते हैं। कितने होते हैं दोस्तों? 16 डिजिट होते हैं। कितने होते हैं? 16 होते हैं। और I S B N में कितने हो गए? 13। और I S S N में कितने हो गए? 8। बिल्कुल I S B N में 13 और I S S N में कितने हो गए? 8। बिल्कुल 8 हो गए। बिल्कुल सही आंसर आप सभी का। Directory of open access journal, जिसको हिंदी में कहते हैं DOJ, was first launch in, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है भाई डीओजे, कई बार इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है परीक्षा के अंदर। Directory of open access journal, ठीक है भाई, D O A, D O A J, D O A J, open directory of open access journal किसके द्वारा पहली बार लॉन्च किया गया था? जल्दी से बताइए कब लॉन्च किया गया था? नहीं नहीं निर्मला जी गलत बता दिया आपने, 2003 में। बिल्कुल तोहित इकबाल जी 2003 में जो है इसको लॉन्च किया गया था। अगला है भाई reference service is the contact between the right reader and the right book in the right personal way. इस लाइन को आपको अंडरलाइन करना है। संदर्भ सेवा सही व्यक्तिगत तरीके से सही पाठक और सही पुस्तक के बीच में संपर्क है, किसके द्वारा किया गया था? ध्यान रखना है व्यक्तिगत तरीका, पर्सनल वे की बात आती है तो कौन आता है भाई, जल्दी से बताइए। पर्सनल वे की बात आती है तो कौन सा आता है भाई, जल्दी से बताइए किसने कहा था? तो ध्यान रखना है इसका परिभाषा दी थी ये डॉक्टर एस आर रंगानाथन ने दी थी। किसने दी थी? डॉक्टर एस आर रंगानाथन ने दी थी। अगला क्वेश्चन है who had given the minimum, ध्यान रखना इसको अच्छी तरीके से याद रखना, मिनिमम, मिडलिंग एंड मैक्सिमम। संदर्भ सेवा के ये सिद्धांत दिए थे, ये तीन सिद्धांत किसके द्वारा दिए गए थे? फिर उसके बाद एक और तीन सिद्धांत और थे संदर्भ सेवा के। एक तो है कंजर्वेटिव, दूसरा है मॉडरेट, तीसरा है लिबरल। ये तीनों सिद्धांत किसने दिए बाद में बताना, पहले ये बताइए मिनिमम, मिडलिंग और मैक्सिमम ये सिद्धांत किसने दिए, जल्दी से बताइए भाई। अरे गलत बता दिया आपने, ये दिए थे सैमुअल रोस्टिन ने। पंपुने पांडव जी, पांडे जी, पूनम जी गलत बता रहे आप, ये ध्यान रखना सैमुअल रोस्टिन ने दिए थे। किसने दिए थे भाई, ये ध्यान रखना। और ये किसने दिए थे, ये तीनों दिए थे जेम्स आई वायर ने, जेम्स आई वायर ने। ध्यान रखना, इसको कंफ्यूज नहीं होना, ध्यान रखना। मिनिमम, मिडलिंग और मैक्सिमम दिए थे सैमुअल रोस्टिन्स ने। किसने दिया था भाई, सैमुअल रोस्टिन्स ने। और जबकि कंजर्वेटिव, मॉडरेट और लिबरल किसने दिया था, जेम्स आई वायर ने। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संदर्भ सेवा के स्थापित, स्थापित सिद्धांतों से संबंधित है? इनमें से कौन सा दो व्यक्ति जो है या तीन व्यक्ति है जो है संदर्भ सेवा से संबंधित है, मतलब संदर्भ सेवा के सिद्धांत, सिद्धांत का मतलब होता है थ्योरी से। इनमें से कितने लोगों ने संदर्भ सिद्धांत की थ्योरी दी थी? कौन से लोगों ने थ्योरी दी थी वे संदर्भ सिद्धांत की, बताइए भाई। बिल्कुल ध्यान रखना, अभी मैंने बताया था ये, ये दो लोग ही तो है, ये देखिए ये दो लोग हैं, एक तो ये हो गया सैमुअल रेस्टिन, दूसरा जेम्स। तो ये रहा, एक तो ये बंदा है और ये दूसरा ये बंदा है, तो बी डी आर करेक्ट। इन दो लोगों ने ही संदर्भ सेवा के सिद्धांत दिए थे। बिल्कुल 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 ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, According to Doctor S R Ranganathan, reference service aimed in new readers is called. Doctor S R Ranganathan के अनुसार नए पाठकों के लिए लक्षित संदर्भ सेवा को क्या कहा जाता है? जो न्यू यूजर्स होते हैं ना, जो नए रीडर्स होते हैं जो लाइब्रेरी में आते हैं, वो नए जो है रीडर्स को क्या कहा जाता है भाई, जल्दी से बताएँ। बिल्कुल निर्मला जी गौड़ ने कहा है इनिशिएशन, दीक्षा। जो नए रीडर्स लाइब्रेरी के अंदर आते हैं उनको हम क्या कहते हैं भाई, इनिशिएशन, इनिशिएशन कहते हैं। अगला सवाल जल्दी से बताइए आप सभी।
जल्दी से बताइए आप सभी। Which of the following service is an example of virtual reference service? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखना। वर्चुअल रेफरेंस सर्विस निम्नलिखित में से कौन सी सेवा आभासी संदर्भ सेवा का उदाहरण है? जल्दी से बताओ, आभासी संदर्भ सेवा वर्चुअल रेफरेंस सर्विस से कौन सा उदाहरण है भाई? तो वर्चुअल रेफरेंस एक क्वेश्चन पॉइंट, कौन सा है दोस्तों? क्वेश्चन पॉइंट होगा, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है एन लिस्ट। कई बार सवाल पूछा जाता है दोस्तों N list. N list program of INFLIBNET is mainly for, EMPLIT का एन लिस्ट प्रोग्राम मुख्य रूप से किसके लिए होता है भाई, ध्यान रखना। एन लिस्ट प्रोग्राम कई बार सवाल पूछा आया है। जल्दी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए, ये क्लास सब लोगों तक पहुंच सके। ध्यान रखना एन लिस्ट प्रोग्राम किसके लिए है भाई? इन्फ्लिबनेट का प्रोग्राम है ये, किसके लिए होता है? बिल्कुल अधिकतर लोग बता रहे हैं बी ऑप्शन, बिल्कुल कॉलेज लाइब्रेरीज के लिए होता है। किसके लिए होता है भाई? कॉलेज लाइब्रेरी के लिए होगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है अनुकृति इज ए, अनुकृति क्या होती है भाई? जल्दी से आंसर दीजिए आप। अनुकृति क्या होती है? अनुकृति क्या होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। अनुकृति क्या होती है जल्दी से बताइए आप सभी। बिल्कुल ट्रांसलेटिंग इंडिया वेबसाइट, क्या बात है, बिल्कुल शानदार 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 जवाब दिया आप सभी ने। ट्रांसलेटिंग इंडिया वेबसाइट जो है ये अनुकृति होती है भाई, ध्यान रखना। आगे which one is the government of the India cloud, Bharat सरकार का मेघ कौन है? मेघ का मतलब होता है क्लाउड, क्लाउड कौन है? भारत सरकार का क्लाउड किसे कहा जाता है? जल्दी से बताइए आप। भारत सरकार का जो इंडिया क्लाउड, मेघा है कि बादल है, डिजिटल ओशन है, कौन सा है? मेघराज है, कौन सा है? जल्दी से बताओ भारत सरकार का क्लाउड किसे कहा जाता है? मेघराज। ए ऑप्शन हो गया, क्या हो गया दोस्तों? ए ऑप्शन हो गया था। Inter library resource centre I L R C establish India at, inter library resource centre Bharat में कहां स्थापित किया गया था? वेरी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। भारत में कहां पर स्थापित किया गया था इंटर लाइब्रेरी रिसोर्स सेंटर?
बिल्कुल JNU New Delhi, JNU New Delhi के अंदर nineteen seventy, 1973 में, 1973 में जो है ये शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है Sandok is located at, Sandok कहां पर स्थित है भाई? सैंडोक कहां पर स्थित है भाई? बिल्कुल मोहित कुमार जी सही आंसर है आपका। सैंडोक, सैंडोक कहां पर स्थित है जल्दी से बताइए आप। अरे गलत बता दिया, गलत बता दिया, दिल्ली नहीं है पूनम जी, दिल्ली नहीं है, सैंडोक हैदराबाद में है। बिल्कुल टॉयलेट इकबाल जी, अरे एक के गुरुवार जी गलत बता दिया आपने भी, सैंडोक हैदराबाद में है। सार्क डॉक्यूमेंटेशन सेंटर कहां पर स्थित है? सार्क प्रलेखन केंद्र कहां स्थित है? सार्क प्रलेखन केंद्र कहां पर स्थित है भाई? सार्क वाला जल्दी से बताइए। सार्क सार्क जो डॉक्यूमेंटेशन सेंटर कहां पर है? बिल्कुल सार्क जो है आपके निस्केर न्यू दिल्ली के अंदर। ऐसे सवाल बहुत ज्यादा लोगों को कंफ्यूज करते हैं। OCLC was, was established under the leadership of, OCLC की स्थापना की गई थी किसके नेतृत्व में, जल्दी से बताइए आप। ओसीएलसी की स्थापना बिल्कुल बिल्कुल फ्रेड किलगोर के द्वारा। किसके द्वारा भाई? फ्रेड किलगोर के द्वारा। Seventh edition of colon classification was edited by, CC का सातवां एडिशन किसके द्वारा एडिट किया गया था, जल्दी से बताइए आप, किसके द्वारा एडिट किया गया था, जल्दी से बताइए, किसके द्वारा संपादन किया गया था, बताइए भाई, संपादन किसके द्वारा किया गया था? ये निर्मला जी गौड़ गलत बता दिया आपने भाई, मैंने एडिट पूछा है, एडिट किया गया है एम ए गोपीनाथ के द्वारा एडिट, एडिट किया गया है। ये तो, ये तो पब्लिश किया गया था। अगर वहां सवाल परीक्षा में आ जाता है कि सातवां एडिशन पब्लिश बाय, तो पब्लिश बाय होता ना तो क्या हो जाएगा, एस आर ई एल एस हो गया। मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ एडिट बाय, तो एडिट एम ए गोपीनाथ के द्वारा होगा। Story arts for children is the example of, बच्चों के लिए कहानी सुनाना, बच्चों के लिए कहानी सुनाना, घंटे पर कहानी सुनाना, ये कौन सी सेवा होती है? बच्चों के लिए लाइब्रेरी के अंदर कहानी सुनाना, ये कौन सी सर्विस में आती है भाई, जल्दी से बताइए आप।
ये कौन सी सर्विस में आती है, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल ये आती है आपके एक्सटेंशन सर्विस। कौन सी आती है भाई? एक्सटेंशन सर्विस, जिसको हिंदी में कहते हैं विस्तार सेवा कहते हैं। बिल्कुल। अगला है who identify eight central values of librarianship. ठीक है ना भाई, सवाल है पुस्तकालय अध्यक्षता के आठ केंद्रीय मूल्यों की पहचान किसने की थी? जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल सही है, आठ केंद्रीय की स्थापना किस, आठ केंद्र पुस्तकालय के आठ केंद्रीय मूल्यों की स्थापना किसने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया। माइकल गॉर्मन, क्या बात है, बहुत शानदार जवाब है माइकल गॉर्मन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, a library that is entitled by the law to receive a free copy of every book is published. एक ऐसा पुस्तकालय जो कानून द्वारा प्रकाशित प्रत्येक पुस्तक की एक मुफ्त प्रति प्राप्त करने का हकदार होता है। कौन सी लाइब्रेरी में जो एक किताब हमेशा फिक्स दी जाती है भाई, जल्दी से बताइए। कौन सी लाइब्रेरी में एक कानून के तहत किताबें दी जाती है, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल डिपॉजिटरी लाइब्रेरी में। किसमें दी जाती है भाई? डिपॉजिटरी लाइब्रेरी में दी जाती है। The book organisation of knowledge in libraries, very important question है भाई। The book, the book organisation of knowledge in library written by, ठीक है ना भाई। तो बुक जो है नॉलेज ऑफ बुक की किताब किसके द्वारा लिखी गई थी, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल ये किताब है एच ई ब्लिस के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई थी भाई? एच ई ब्लिस के द्वारा लिखी गई थी। अगला है big frame was developed by, big B frame है, बी फ्रेम जो है किसके द्वारा शुरू किया गया था? बिब्लियोग्राफिक फ्रेम, इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म होती है, इसकी फुल फॉर्म होती है बिब्लियोग्राफिक फ्रेमवर्क, बिब्लियोग्राफिक फ्रेम। ये किसके द्वारा शुरू किया गया था? बिल्कुल लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस के द्वारा शुरू किया गया था। The mark tag zero twenty, भाई जीरो ट्वेंटी मार्क किसका है भाई, जल्दी से बताइए आप। जीरो ट्वेंटी किसका है? जीरो ट्वेंटी किसका है, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल जीरो ट्वेंटी किसका मार्क है? जल्दी से जो भी लेट जुड़े बच्चे इस क्लास को लाइक जरूर कीजिए। जीरो ट्वेंटी, अरे टोइट इकबाल जी गलत दे दिया आंसर आपने। देखिए जीरो ट्वेंटी है I S B N का और जीरो ट्वेंटी टू है I S S N का। इसको याद कर लेना अच्छी तरीके से, इसको अच्छी तरीके से याद कर लेना। पहले I S B N आएगा, बी एन आएगा जाना, फिर उसके बाद एस एस आएगा। ये तो बी पहला आ रहा है ना अल्फाबेट में, देखो इसको याद करने का तरीका क्या है, I S B N I S S S, B पहले आ रहा तो ट्वेंटी वाला होगा, ध्यान रखना I S B N, S बाद में आ रहा तो इसका मतलब ट्वेंटी टू होगा। इस तरीके से आपको याद रखना है। I S B D S is the international standard bibliography for, I S B D S के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानक ग्रंथ सूची विवरण है। तो I S B D S, तो एस का मतलब क्या हो गया भाई? एस का मतलब यहाँ पर क्या है जल्दी से बताएं। सीरीज, सीरियल्स, स्टैंडर्ड और सॉफ्टवेयर। एस का मतलब क्या होता है जल्दी से बताएं आप। बिल्कुल एट्टी, एट्टी में यूडीसी और एट्टी टू डीडीसी, क्या बात है। एस का मतलब क्या हो गया? एस का मतलब हो गया सीरियल्स। क्या हो गया दोस्तों? एस का मतलब हो गया सीरियल्स हो गया। Relational, relational indexing was developed by 1950। Relational indexing किसके द्वारा डेवलप किया गया था? अभी बताया था इससे पहले, जल्दी से बताइए भाई। देखो एक तो होता है साइटेशन इंडेक्सिंग, ठीक है, एक होता है सिस्टमेटिक इंडेक्सिंग, और तीसरा हो गया रिलेशनल इंडेक्सिंग। साइटिस, साइटेशन तो हो गया यूजिन गारफील्ड हो गया, सिस्टमेटिक हो गया जे केसर हो गया। अब रिलेशनल क्या होगा? बिल्कुल रिलेशनल में ध्यान रखना है जे ई एल फेराडे, तो ध्यान रखना रिलेशनल में क्या होगा, जे ई एल फेराडे हो गया, ध्यान रखना, ठीक है। तो साइटेशन इंडेक्सिंग आए तो यूजिन गारफील्ड, सिस्टमेटिक आए तो जे केसनर, रिलेशनल आया तो ये जे एल फेराडे होगा। A C R one was edited by, A C R one को एडिट किया गया था, जल्दी से बताया ए सी आर वन को एडिट किया गया था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए सी आर वन जो है उन्नीस सौ सड़सठ में आया था, उसको एडिट किसके द्वारा किया गया था? ये एस यू एम ई कर देना हो, S U M E R, बिल्कुल ए सी आर को। इसमें ध्यान रखना है ए ऑप्शन होगा सी सुमेर स्पाल्डिंग, ध्यान रखना इसका सी सुमर स्पाल्डिंग होगा, ध्यान रखना, ठीक है ना, सी समर स्पाल्डिंग, बिल्कुल।
ये होगा, ध्यान रखना, ठीक है भाई। स्पाल्डिंग याद रखना, Spalding. In the main entry of triple C fifth edition the call number displayed at, triple C की मुख्य प्रविष्टि में कॉल नंबर पर प्रदर्शित किया जाता है। कॉल नंबर कौन से सेक्शन में किया जाता है भाई, जल्दी से बताइए आप। कॉल नंबर कौन से सेक्शन में होता है, जल्दी से बताइए आप। सर मजा आ गया आज की क्लास का, बिल्कुल आपके सेट लेवल के सारे एग्जाम क्वेश्चन से। कॉल नंबर किसके लिए होता है? बिल्कुल लीडिंग सेक्शन में, ठीक है भाई। लीडिंग सेक्शन में कॉल नंबर हो गया और हेडिंग में क्या हो गया, ऑथर, ठीक है भाई। हेडिंग में क्या हो गया, ऑथर हो गया। ICCP international conference on cataloguing principle 1961 जो है 1961 में कहाँ आयोजित हुआ था? आईसीसीपी। आईसीसीपी कहाँ पर हुआ था, जल्दी से बताइए भाई। बिल्कुल आईसीसीपी हुआ था आपके पेरिस में। कहाँ पर हुआ था दोस्तों? पेरिस में हुआ था, ध्यान रखना। बिल्कुल आईसीसीपी पेरिस में हुआ था। Which character is used for intra array difference phase relation CC? CC के इंट्रा सारणी में ध्यान रखना किस वर्ण का बताया है। इन्होंने क्या पूछा है, डिफरेंस इंट्रा एरे के पूछा है। तो ध्यान रखना सबसे पहले क्या आता है, सब्जेक्ट आता है, उसके बाद क्या आता है, फेसेट आता है, उसके बाद एरे आता है। एरे कहाँ से शुरू होता है, T U V W X और वाई। और इधर आपको पता है जी, ए, क्या होता है, G B C D, G B C और डी। इन्होंने क्या पूछा है, डिफरेंस के लिए। डिफरेंस के लिए क्या हो जाएगा, डब्लू हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, डब्लू हो जाएगा, ठीक है ना। ये टेबल आपको याद करनी पड़ेगी, मैंने कई बार पढ़ी है। Who wrote the book classification theoretical and practical? किसने जो है क्लासिफिकेशन थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल नामक किताब लिखी थी भाई, जल्दी से बताइए आप। किसने थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल और ये क्लासिफिकेशन किताब लिखी थी, जल्दी से बताइए आप सभी। बिल्कुल ई सी रिचर्डसन ने। किसके द्वारा लिखी गई भाई, ई सी रिचर्डसन के द्वारा लिखी गई थी। अगला अभी ये केवीएस 2015 के अंदर सवाल आया था, detailed classification required for a macro document. तो ध्यान रखना मैक्रो डॉक्यूमेंट के लिए किसकी जरूरत होती है, डिटेल्ड की होती है। तो ध्यान रखना है डॉक्यूमेंट, मैक्रो डॉक्यूमेंट, बिल्कुल ध्यान रखना। तो मैक्रो डॉक्यूमेंट इसमें कौन सी वर्गीकरण होगी भाई, जल्दी से बताइए आप।
बिल्कुल जल, जल्दी से केवीएस की इंटरव्यू की क्लास लगाएंगे बहुत जल्द एक बार। बिल्कुल डेप्थ क्लासिफिकेशन, मैक्रो डॉक्यूमेंट से क्या हो जाएगा, डेप्थ क्लासिफिकेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डेप्थ क्लासिफिकेशन हो जाएगा। The foundation of classification is the foundation of library classification. पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार क्या होता है भाई, जल्दी से बताइए आप। बिल्कुल, पुस्तकालय वर्गीकरण का आधार क्या होता है? महिपाल जी, महिपाल सिंह जी राठौड़, बहुत ज्यादा उन्होंने आंसर दे दिया है, ट्रिपल सी को बहुत ज्यादा लिखा है इन्होंने। बिल्कुल, क्या हो गया भाई? अरे कविता गौड़, गलत आंसर बता दिया आपने, यही तो बात है। अरे नोटेशन होगा। अरे भाई मेरे, जब पूछा जाता है foundation of library, foundation of library होता है बुक्स। जब सवाल पूछा जाए फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन तो होता है नोटेशन। क्या होता है भाई? नोटेशन। ठीक है। जब पूछा जाता है फाउंडेशन ऑफ लाइब्रेरियनशिप, लाइब्रेरियनशिप तो उस समय क्या होता है भाई? तो लाइब्रेरियनशिप होता है, तो उस समय होता है क्लासिफिकेशन। क्या होता है? क्लासिफिकेशन होता है। आप कंफ्यूज हो गए बहुत ज्यादा, ठीक है ना। जब लाइब्रेरी का फाउंडेशन किताबें होती है, लेकिन क्लासिफिकेशन का फाउंडेशन नोटेशन होता है, लाइब्रेरियनशिप का होता है क्लासिफिकेशन। ठीक है, आगे आगे हु थॉट, बिल्कुल ठीक है ना भाई। अरे नोटेशन होगा, इसका नोटेशन होगा, लाइब्रेरी क्लासिफिकेशन का फाउंडेशन नोटेशन होगा, ठीक है ना, ये चीज ध्यान रखना। Who thought of three step of classification, वर्गीकरण के तीन चरणों का, वर्गीकरण को तीन चरणों का विचार किसने किया था? पहला था, मतलब वर्गीकरण को समझाने के लिए तीन स्टेप बताए थे, टू क्लास, दूसरा हो गया टू क्लासिफाई, और तीसरा हो गया क्लासिफिकेशन। क्या हो गया दोस्तों? क्लासिफिकेशन। किसने किए थे? ना, एच ई ब्लिस के द्वारा। एच ई ब्लिस के द्वारा वर्गीकरण को समझाने के लिए तीन स्टेप दिए गए थे, ये तीन स्टेप ये थे, ठीक है ना भाई। एच ई ब्लिस होगा भाई।
अरे वर्गीकरण के मतलब वर्गीकरण को समझाने के लिए तीन स्टेप, ये मैं कह रहा हूं टू क्लास टू क्लासीफाई, ये ध्यान रखना इसमें ये होगा, मतलब वर्गीकरण को समझाने के लिए एच ई ब्लिस के द्वारा तीन स्टेप दिए गए थे, जिसमें ये ये है। समझ आ गया आपको? ये नया सवाल है। Who said classification is arranging things on basis of the similarity or dissimilarity? समानता और असमानता की बात किसने मानी? समानता व असमानता की बात किसने मानी? तो समानता व असमानता की बात मार्गरेट मान ने मानी। किसने माना था भाई? समानता व असमानता। अशोक कुमार जी शर्मा, हेलो, बिल्कुल हेलो बोल रहा हूं मैं आपको, ठीक है ना, बिल्कुल समानता व असमानता की बात इन्होंने मानी। The subject which is formed from the inter relationship of two or more subject, जो विषय दो अथवा दो से अधिक विषय के अंतर संबंध से निर्मित होते हैं। किससे होते हैं भाई? दो होते हैं। दो कैसे? एक बेसिक सब्जेक्ट और उसके साथ क्या है कि वापस बेसिक सब्जेक्ट, तो दोनों बेसिक सब्जेक्ट मिलकर आपस में कौन सा बनाएंगे? बिल्कुल ध्यान रखना है, कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट बनाएंगे। कौन से बनाएंगे भाई? कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट बनाएंगे। अरे निर्मला जी क्या बात कर रहे हो, निर्मला जी गौड़ साहब गलत कर दिया। अरे ये क्या कह रहा है, दो या दो से अधिक विषय का अंतर, बेसिक सब्जेक्ट बराबर बेसिक सब्जेक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट बनेगा। अरे कंपाउंड नहीं बनेगा दोस्तों, कॉम्प्लेक्स बनेगा, सी ऑप्शन होगा। What are types of the structure of the universe of knowledge? विज्ञान विषय जगत की संरचना के प्रकार कितने हैं? विषय जगत के विषय जगत की संरचना के कितने प्रकार हैं भाई, जल्दी से बताइए आप। विषय जगत की संरचना के कितने प्रकार हैं? कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। पहला हो गया डिचोटॉमी, डिकोटॉमी, पहला हो गया डिकोटॉमी, दूसरा हो गया डेकाकोटामी और तीसरा हो गया पॉलीकोटॉमी। ये विषय जगत के तीन संरचना होती है, ध्यान रखना। कितने होती है भाई? तीन संरचना होती है। विषय जगत की तीन संरचना होती है, ध्यान रखना। अगला है according to him the whole universe of knowledge has been considered like a system. किसके अनुसार संपूर्ण ज्ञान जगत को एक तंत्र के समान माना गया था? किसने कहा कि भाई ज्ञान जगत पूरा एक तंत्र के समान है, एक सिस्टमेटिक तरीके से है? बिल्कुल किसने कहा था ये बात? ये बात कही थी, ध्यान रखना है, नील मैगन साहब ने। किसने कही थी भाई? नील मैगन साहब ने कही थी। With whom is the whole universe of knowledge related? संपूर्ण ज्ञान जगत का संबंध किससे है? तो संपूर्ण ज्ञान जगत का संबंध हमेशा लाइब्रेरियन से होता है। किससे होता है भाई? लाइब्रेरियन से होता है। निम्नलिखित से कौन सा विषय निर्माण विधि का तरीका यौगिक विषय को जन्म देता है? यौगिक मतलब होता है कंपाउंड सब्जेक्ट। तो कंपाउंड सब्जेक्ट को कौन देता है भाई? लेमिनेशन देता है। कौन सा देता है भाई? लेमिनेशन देता है। दिल्ली वर्ष में किस वर्ष में आईएलए के स्थायी मुख्यालय के रूप में घोषित किया था? दिल्ली में मतलब आईएलए की स्थापना तो कलकत्ता में हुई थी, लेकिन उसके बाद उसके बाद क्या है वापस दिल्ली में लाया गया था, फिर कलकत्ता ले जाया गया था। फिर आखिरकार ध्यान रखना कब? उन्नीस सौ सत्तर में परमानेंट हेडक्वार्टर बना दिया था। परमानेंट हेडक्वार्टर उन्नीस सौ सत्तर में बना दिया था। The Indian library science abstract, ये किसके, ये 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 पुस्तकालय कब से प्रकाशित हो रही है भाई? ठीक है ना, पहले बताओ ये किताब किसके द्वारा प्रकाशित होती है? इंडियन LIBRARY SCIENCE एब्स्ट्रैक्ट, ये आइसली के द्वारा। किसके द्वारा भाई? आइसली के द्वारा। और कब प्रकाशित होती है, कब से प्रकाशित हो रही है? उन्नीस सौ उनसत्तर से। उन्नीस सौ उनसत्तर से प्रकाशित होती है। अगर खाली वहां होता है कि Indian science abstract, Indian science abstract होता वहां पर परीक्षा में, तो क्या करते बताओ? खाली इंडियन साइंस एब्स्ट्रैक्ट होता तो क्या हो जाएगा? निष्केयर हो जाता। क्या हो जाता भाई? निष्केयर हो जाता। Who is the current president of ITLIS? वर्तमान में इटलिस के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में अध्यक्ष है भाई आपके डॉक्टर जगत जगतार सिंह। कौन है भाई? डॉक्टर जगतार सिंह है, ये चीज ध्यान रखना। अगला the statement freedom to read, पढ़ने की स्वतंत्रता, ये किसके द्वारा दी गई है? ये संबंध है आपके एल ए के द्वारा। किसके द्वारा संबंध है भाई? एल ए के द्वारा दिया गया है। एस एल ए के प्रथम अध्यक्ष कौन थे भाई? S L A, S L A की फुल फॉर्म क्या होती है? एस एल ए की फुल फॉर्म होती है स्पेशल लाइब्रेरीज एसोसिएशन, एसोसिएशन। तो एस एल ए के कौन थे? जॉन कॉटन डाना। तो एस एल ए की स्थापना कब हुई थी? 1909 में। तो जो विद्यार्थी मेरे से बात करना चाहते हैं मेरा नंबर लिख लीजिए eight nine four nine double nine two three six one. इस नंबर पे कभी भी आप कॉल कर सकते हैं, eight nine four nine double nine two three six one.
ठीक है दोस्तों, इस क्लास को जरूर देखिए, आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए ताकि उनको भी पता चले। बहुत जल्द हम जो आगे डीएसएसबी की भी मैराथन क्लास लेकर आएंगे ताकि अधिक से अधिक लोग जुड़े। और आप सभी इस क्लास को लाइक कीजिए, अच्छा कमेंट कीजिए ताकि मैं और ज़्यादा मोटिवेट हो सकूं। ठीक है दोस्तों, thank you very much, good night. और आप सबको।